नमस्कार, मैं sandeep kulkarni। हम आपके लिए एक नया पॉडकास्ट लेकर आए हैं जिसका नाम है Bade Aam। हम सारे पैदा तो आम लोगों की तरह होते हैं, आम ही होते हैं, लेकिन अपनी शिक्षा की वजह से, सोच की वजह से या कर्मों की वजह से हम बड़े होते हैं, अलग होते हैं और उनका बड़प्पन दिखता है। तो ऐसे कई आम लोग जो अपने इन गुणों से बड़े हुए हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे। तो आज के हमारे Bade Aam हैं VinitBansode। विनीत जी एक बहुत बड़े Graphologist हैं। Graphology एक साइंस है जिससे आप अपने दिमाग का स्कैन कर सकते हैं। मतलब आप जो लिखते हैं या आपका जो हस्ताक्षर होता है वैसी आपकी सोच होती है, या जैसी आपकी सोच होती है वैसे आप लिखते हैं। ये इसका एक अजीब तरीका साइंस है जिसको हम विस्तार से जानेंगे विनीत जी से। तो विनीत जी एक सिर्फ Graphologist नहीं है, वो एक लाइफ कोच हैं, वो, अ, अ, टेड टॉक पे आ चुके हैं। महाराष्ट्र की एक बहुत बड़ी मराठी बिजनेस कम्युनिटी है सैटरडे क्लब, उसके ये जनरल सेक्रेटरी हैं, उसके एजुकेशन हेड हैं। इन्होंने कई किताबें लिखी हैं। तो ये मल्टी फैसेटेड ये जो पर्सनैलिटी है ना, उनके हम अनुभवों को जानेंगे और इस साइंस को भी जानेंगे विनीत जी से इस पॉडकास्ट पे। तो विनीत जी, आपका स्वागत है हमारे इस BadeAam podcast पे।
Thank you, thank you, thank you so much.
आप लाइफ कोच भी हैं, आप Graphologist भी हैं, मेरे भी लाइफ कोच रह चुके हैं, आप हैं अभी भी।
जी जी।
तो हमारा ये जो चैनल है पॉडकास्ट चैनल Bade Aam, तो हमने ये नाम इसलिए रखा है कि कुछ हमारे जैसे आम आदमी जो कुछ बड़ा करते हैं, है ना, तो एक लाइफ जर्नी होती है उनकी, तो कुछ क्वालिटीज़ होती है उनकी जिसकी वजह से वो बड़े होते हैं, राइट।
हम्म।
तो आप भी जानते होंगे ये क्वालिटीज़ क्या होती हैं। तो आपको क्या लगता है कि आम आदमी बड़े, बड़ा कैसे होता है, क्या क्वालिटीज़ होती हैं उनमें?
सो, हर आम आदमी, अ, में हर सारी क्वालिटीज़ होती है, बट उसमें डिग्रीज होती है। मतलब everybody has all the qualities, लेकिन किसी में कम होती है, किसी में ज़्यादा होती है। So the right kind of qualities अगर बढ़ेंगी तो वो इंसान जीनियस हो जाता है, पैशनेट हो जाता है।
हम्म।
And the wrong kind of qualities जब बढ़ेंगी तो वो गलत मार्ग पे जाएगा, या you know he will be not focused. So the most important, uh, you know qualities जो आदमी में होनी चाहिए, इंसान में होनी चाहिए, मुझे लगता है <clears throat> Being honest to whatever you are doing.
Okay.
So when you say honesty, मतलब if, if you say that I am graphologist, so how honestly मैं उसमें काम कर रहा हूँ, मैं कितने लेवल तक उसको ऑनेस्टली जस्टिफाई कर रहा हूँ या कितना, तो passion comes from honesty. Honesty is like I want to be completely you know, uh, into that. मुझे सिर्फ, uh, सरफेस लेवल नॉलेज नहीं चाहिए, यू नो, पैशनेटली मुझे अंदर तक नॉलेज चाहिए। तो एनीथिंग यू डू पैशनेटली, जो भी चीज़ आप पैशनेटली करोगे, you will become a genius in that.
Hmm. Okay.
तो लोग क्या करते हैं कि सर्वाइवल लेवल एक्सपर्टीज होते हैं, यू नो, एंड वो एक्सपर्टीज की वजह से then they don't cross that line of being, uh, you know, genius.
Mm-hmm. You don't extend yourself.
हाँ, नेक्स्ट लेवल पे जाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। So whatever you do, it's like one water drop on a surface. एक बूंद अगर पानी गिर रहा है, लेकिन अगर वो पाँच साल गिरेगा, दस साल गिरेगा, तो वो पत्थर को भी काट सकता है।
Hmm. सही है।
So consistency, you know, that I will say. So consistent, uh, honest, uh, efforts.
And I think passion is also one of the, because passion sustains you. आप चैलेंजेस आते रहते हैं, आप यू नो नीचे ऊपर होता रहता है, कई बार आपको लगता है कि यार मैंने ये गलत तो नहीं किया है या जो भी आप, बट पैशन आपको उसको लगाए रखता है और फिर आप मंजिल पा जाते हो, ऐसा शायद।
Yes, yes. जी, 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 जी। Yeah. So I feel every passionate person is honest. Honest मतलब नो, बहुत बार हम ना बहुत ट्राई करके फिर सोचते हैं यार इससे वो, अ, रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, या तीन साल में ये कर रहा हूँ, पाँच साल में ये कर रहा हूँ, तो मुझे वो रिटर्न्स नहीं मिल रहे इसमें, तो let me change the you know profession और स्किल।
okay.
सो उसको मैं ऑनेस्टी बोलता हूँ कि आप आपके ज़िंदगी के दस, बारह, पच्चीस साल उस चीज़ को आप दे दो honestly, and then that thing will give you back to.
ओ हाँ, Correct.
So every passionate has that honest commitment. Like मैं ये करूँगा, मतलब प-, पता नहीं इससे मुझे पैसे मिलेंगे या मैं फेमस हो जाऊँगा या मेरा नाम हो जाएगा, पता नहीं, बट पर आई एम ऑनेस्टली एन्जॉइंग, जो मैं कर रहा हूँ मुझे मज़ा आ रहा है, और that is honesty I would say.
हम्म। हम्म।
So passion का बैकग्राउंड में there is this honest commitment to something which you.
तो आपका अभी पैशन क्या है जिस पे आप लगे हुए हो इतने साल से?
मैं तो लगा हुआ हूँ जी, अ, Graphology करके एक साइंस है जिसको हम handwriting and signature analysis बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पिछले, पिछले बीस पच्चीस साल से you know it started as a hobby and, uh, मुझे अच्छा लगने लगा वो, I started enjoying and then I said कि चलो करते हैं इसको, यू नो, बिकॉज <clears throat> थोड़ा स्पिरिचुअल होगा ये statement, but what we ultimately want in life to be happy.
Correct.
तो मुझे Graphology करने से खुशी मिल रही है, so then why should I not continue this, you know.
हम्म।
So So बीस पच्चीस साल पहले इसका कोई कमर्शियल वैल्यू नहीं था, you know, there was no role models कि मुझे इसके जैसा बनना है।
एब्सोल्युटली।
जैसे आज मैं एक डॉक्टर बनता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं उस डॉक्टर जैसा बनूँगा, या लॉयर बनूँ तो एक रोल मॉडल होता है।
बट ये साइंस इतना नया था तब तक कि आई वॉज नॉट नोइंग इसका फ्यूचर क्या है, बट करने में मज़ा आ रहा था बहुत।
हम्म। हम्म।
तो मैं करता गया, करता गया, करता गया, and then you know people start, वो जैसे कहते हैं ना, लोग मिलते गए और कारवां बनता गया।
कारवां बनता गया। तो जैसे हम बचपन से हमको कहा जाता है ना कि आपका हस्ताक्षर अच्छा होना चाहिए, हमारे शिक्षक भी पीछे पड़ते हैं कि भाई ये नहीं ऐसा, इसको सीधा लिखो।
हम्म। जी। राइट,
पहले वो दो लाइन में लिख लिखते थे हम उसको, फिर ना अपने को वो उसमें बांधते थे, फिर वो आपका हस्ताक्षर बन जाता था और फिर करेक्शन आते थे कि ये नहीं, वो नहीं, वो नहीं।
राइट, राइट। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मेरे ख्याल से उस समय तो बचपन में पता नहीं चलता होगा कि ये क्यों करते होंगे, बट शायद अभी आगे चल के वो समझ में आता है कि शायद ये आपका हस्ताक्षर होता है जो आपको पर्सनालिटी आपकी रिफ्लेक्ट होती है, या आप उससे बनते भी हो शायद, है ना, उस राइटिंग से।
जी। Yes, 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 yes.
तो इसका शायद साइंस होगा, और मेरे ख्याल से आप ही ये हमें बताइए कि ये क्या साइंस है और ये हस्ताक्षर ऐसा क्या है जिससे आदमी बनता है।
सो जैसे इसको समझने के लिए एक बहुत इजी एग्जांपल है, जैसे ईसीजी एक होता है डॉक्टर के पास, जो हार्ट को वो लगाते हैं वायर्स, एंड हार्ट का जो इम्पल्सेस है वो पेपर पर आ जाता है, उसको हम लोग ईसीजी कहते हैं। So looking at the paper, you know, ये समझ में आता है कि हार्ट में क्या चल रहा है। तो सिमिलरली ब्रेन में क्या चल रहा है उसके लिए आपके पास एक प्रिंटर दिया है, यू नो, नेचर ने, कि आप जो लिखते हो वो ब्रेन से इम्पल्सेस आ रहे हैं।
हाँ यार। हम्म।
सो Graphology मतलब ग्राफ एंड लॉजी। ग्राफ मतलब जो उसको हिंदी में आलेख बोलते हैं हम लोग, राइट, जो ग्राफ होता है, and logy mean science.
हम्म। करेक्ट।
So graphology is the science to read anything that is written और क्रिएटेड और drawn by a human mind on paper. तो ईसीजी देखकर हम लोग बिना हार्ट खोले हार्ट के बारे में सब कुछ जान सकते हैं। तो ब्रेन के बारे में जानने के लिए, आपकी सोच के बारे में जानने के लिए माइंड को ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, ब्रेन को ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। आप उसका Handwriting देखो तो वो जो थॉट्स है वो प्रिंट हो जाता है Handwriting पे।
तो हम ये कह सकते हैं कि जैसे हम हमको बाहरी अपन देखने के लिए या अपन अपना अपीयरेंस देखने के लिए हम आईना इस्तेमाल करते हैं, और अंदर क्या है इसका दर्पण शायद ये Graphology है।
जी, जी, एब्सोल्युटली, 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 एब्सोल्युटली।
तो ये ऐसा क्या है, अगर आप समझाएँगे कि राइटिंग में ऐसा क्या दिखता है आपको? मतलब एक तो आपने कहा कि आपके अंदर आपकी सोच दिखती है, और क्या-क्या दिखता है आपको, क्या रिफ्लेक्ट होता है Graphology से या किसी के हस्त-, हस्ताक्षर से?
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग होता है जब हम लोगों को समझाते हैं कि अ, आपके हस्ताक्षर से मैं आपको आपके बारे में बताऊंगा, तो लोगों को बड़ा ताज्जुब होता है कि आप मेरे बारे में बताने से क्या फ़ायदा है, मुझे तो सब पता है मेरे बारे में।
हम्म। हम्म।
बट ये सबसे बड़ी गलतफहमी है, right?
okay.
So we know only 5% of our selves. तो 95% आपका सबकॉन्शियस माइंड होता है, और सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है ये जानने का कोई तरीका नहीं है दुनिया में। फॉर एग्जाम्पल, ये आज आपने ग्रीन शर्ट पहना है, राइट? तो green is your favourite colour.
या
तो अगर मैं आपको पूछूं आपका फेवरेट कलर कौन सा है, आप बोलोगे ग्रीन मुझे अच्छा लगता है। लेकिन अगर मैं आपको ये पूछूं कि ग्रीन ही क्यों अच्छा लगता है आपको, जवाब नहीं है।
तो जवाब नहीं है।
करेक्ट।
राइट? तो आपको फूड यू नो ये अच्छा लगता है, मुझे सैंडविच अच्छा लगता है, मुझे पास्ता अच्छा नहीं लगता, तो यहाँ तक तो पता है, बट मुझे पास्ता क्यों अच्छा नहीं लगता, मुझे सैंडविच क्यों अच्छा लगता है, ये पता नहीं है।
हम्म। हम्म।
मुझे बीचेस ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मुझे पहाड़ अच्छे नहीं लगते, या मुझे पहाड़ अच्छे लगते हैं, मुझे बीचेस अच्छे नहीं लगते, इसका जवाब क्या है पता नहीं है।
हम्म। हम्म। ओ।
सो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी है हमारे बारे में जो हमको पता ही नहीं है कि हमको पता नहीं है। सो इंग्लिश में उसको एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग सेंटेंस है that you don't know something and you don't even know that you don't know.
हाँ। hmm. ओ या करेक्ट।
तो वो इसको एक ऐसी स्पेस में चला जाता है जो आपके अंदर है कुछ चीज़ें जो आपको चला रही है, लेकिन आपको पता नहीं है कि वो आपको च-, कैसे चला रही है।
हाँ। तो आपका वो सबकॉन्शियस माइंड आपको चला रहा है, बट you are not aware.
राइट, बिकॉज आपको ये सारी चीज़ें पता नहीं है, इसलिए आपको ये भी पता नहीं है कि मुझे पता है कि मुझे मेरे गुस्से पे कंट्रोल करना चाहिए, बट मैं वो क्यों नहीं कर रहा हूँ ये मुझे पता नहीं है।
हाँ। हम्म।
मुझे पता है कि मुझे रोज़ जिम में जाना चाहिए, बट मैं क्यों नहीं जा रहा हूँ ये मुझे पता नहीं है। मुझे पता है कि मुझे हर महीने सेविंग करनी चाहिए, बट मुझे पता नहीं है कि मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ।
हम्म।
और ये सारी चीज़ें जो हम डे टू डे चैलेंजेस में करते हैं, यू नो, कि मुझे पता है कि मुझे रिलेशंस में सॉरी बोलना चाहिए, बट मैं नहीं बोल पा रहा हूँ, क्यों नहीं बोल पा रहा हूँ पता नहीं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें आपको Graphology में पता चलेंगी कि आपके सबकॉन्शियस में क्या है जिसकी वजह से आप ये कर रहे हो या आप नहीं कर रहे हो।
हम्म। ओके। सो ये आ, मतलब ये शुरू कैसे होता है? जब आपने शुरुआत किया होगा तो इसके कुछ स्टेप्स होंगे ना?
हम्म।
तो पहली बात तो ये Graphology आपके पास आई कैसे? मतलब हाउ, इसके पहले आप क्या करते थे या यू नो ये कैसे आई Graphology?
राइट, सो मैं बोलता हूँ कि मैंने Graphology चूज़ नहीं किया, Graphology ने मुझे चूज़ किया, यू नो, ऐसा होता है।
अच्छा।
तो I was working as a computer, uh, designer, you know, art और, uh, ग्राफिक्स, उसमें मैं 10 साल काम करता था। I was into post production, you know, I could do editing, I was, you know, into all the, uh, television and film editing business, you know, as a editor.
oh.
And वहाँ पे मुझे एक रीडिंग का शौक था पहले से, you know, my father used to have lot of, uh, books in the house and there was a big library, so lot of बहुत सारी किताबें मिलती थी पढ़ने के लिए। तो उसमें से एक किताब Graphology की मिली मुझे, and I started reading. And जैसे हम सबको क्यूरियोसिटी होती है कि Handwriting में है क्या, तो it started with a small curiosity कि चलो ये पढ़ लेते हैं। एंड देन आई स्टार्टेड, मेरे Handwriting को देखा तो मुझे लगा हाँ यार ये तो मैच हो रहा है, राइट।
ओके।
एंड देन उसके बाद एक फ्रेंड मिला मुझे जिसने मुझे एक, अ, ऐसा एक सेशन हो रहा था Graphology पे, तो चल जाके सुनते हैं क्या है। And then I went there and that person did some analysis on my handwriting. मेरा Handwriting देख के उन्होंने मेरे बारे में कुछ बताया, एंड आई वॉज शॉक्ड कि एक इंसान को ये कैसे पता चल सकता है कि what are my relations, you know, what are my thinking, what is my strength, what is my weakness. तो I felt completely stripped in front of that person.
Oh.
एंड ऐसी चीज़ें जो मैंने दुनिया में किसी को नहीं बताई थी वो वो जान सकते थे because through my handwriting. And that day I decided कि ये कुछ अलग है, this is very magical, it is like a super power, you know.
So this is like जैसे हमारी कुंडली होती है वैसे आपका हस्ताक्षर होता है जो आपका सारा कुछ मतलब बता सकता है अंदर बाहर जो भी है।
हाँ, राइट, राइट,
तो कुंडली में तो मैथ्स होता है, जो भी स्टार्स होंगे या जो भी होगा इसका, इसमें तो कोई मैथ्स नहीं, it's more of visual, right?
जी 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 जी, या इट्स विजुअल, बट इसमें ज्योमेट्री होती है।
Okay,
So it is a geometrical analysis, right? And kundali is a occult science, तो उसमें बहुत सारी बार फ्यूचर भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं, but Graphology is psychology based.
हाँ,
So it is like any other assessment tool, जैसे आजकल एप्टीट्यूड टेस्ट आता है या बहुत सारे असेसमेंट टेस्ट आते हैं, वैसे ये Graphology भी असेसमेंट टेस्ट है कि आपका सॉफ्टवेयर कैसा है अभी, आपके पास क्या पोटेंशियल है, आपके क्या लिमिटेशंस है, आपका रूट कॉज क्या है।
okay,
अगर आपके पास दस चैलेंजेस है आपके पर्सनालिटी में तो उसका रूट कॉज क्या है, तो वो चेंज कर सकते हैं। और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर आप अपना handwriting चेंज करेंगे तो those reverse psychology works and it will start changing your thoughts. तो आपकी सोच बदलेगी, सोच बदलेगी तो आपको आपकी लैंग्वेज बदलेगी, लैंग्वेज बदलेगी तो आपके एक्शंस बदलेंगे, एक्शंस बदलेंगे तो आपकी हैबिट्स चेंज हो जाएगी, और हैबिट्स चेंज हो जाएगी तो आपका कैरेक्टर चेंज हो जाएगा।
वाओ,
सो थॉट्स से शुरू होता है। सो Graphology का दूसरा डेफिनेशन है कि हम लोग आपके थॉट्स पढ़ते हैं, यू नो, आपकी थॉट प्रोसेस कैसी है वो पढ़ते हैं, वो कैसे फॉर्म हो गई है वो समझ में आता है, एंड उसमें चेंजेस कर सकते हैं।
ओके, ओ,
सो सो बिहाइंड Graphology हमेशा साइकोलॉजी काम करता है, और साइकोलॉजी में solution is only realisation. You know, एक आदमी, इंसान जब साइकोलॉजिस्ट बनता है तो ही डजेंट प्रिस्क्राइब एनीथिंग।
करेक्ट,
साइकोलॉजिस्ट के पास दवा नहीं है कोई, उनकी दवा यही है कि आपको रियलाइज करके देना कि भैया ऐसा हो रहा है, या आपको नहीं नजर आ रहा है, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। So that realisation is the solution.
ओ, सो जो शुरुआत में जो हमारा हस्ताक्षर होता है <clears throat> till you realise, you know, till somebody like you counsels, मतलब वो आ- आप जो होते हो अंदर से वो आपका रिफ्लेक्शन है, वो चल रहा, जो भी चल रहा है, तो उसको आप पढ़ते हो, राइट?
हाँ, yes, hmm, यस यस यस, जी जी।
तो कैसे पढ़ते हो उसको?
तो वो थोड़ा डिस्क्रिप्टिव है, मतलब जैसे यू नो दुनिया की सारी स्क्रिप्ट्स है ना, दो तरह से लिख सकते हैं। एक तो आप बहुत एंगुलर लिख सकते हो, मतलब ए ऐसा शार्प ट्रायंगल जैसा बना सकते हो, या उसको गोल बना सकते हो ऐसा, राइट।
हम्म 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 ओके,
तो ये दो टाइप की handwriting है दुनिया में। हम शायद कुछ यू नो ये भी बता सकते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन बता सकते हैं उसका कि एंगुलर मतलब बहुत शार्प एंड गार्लैंड मतलब राउंडेड। तो जो शार्प बंदा होता है उसके उसका बिहेवियर शार्प होगा, लाइक uh, uh, वो वुड कटिंग सॉ होता है ना, यू नो आरी जिसको बोलते हैं, उस तरह के, उस एकदम ब्रूटल होगा, या वो बंदा एग्रेसिव होगा या डोमिनेटिंग होगा या श्रूड होगा या लेस इमोशनल होगा, यू नो, वो टाइप का बिहेवियर हो जाएगा।
हाँ, करेक्ट, हम्म। हम्म।
और जिसका handwriting थोड़ा राउंडेड है तो वो सॉफ्ट होगा, कंपैशनेट होगा, लविंग होगा, लिसनिंग अच्छा होगा, यू नो, उसको, अ, ह्यूमन साइकोलॉजी में इंटरेस्ट होगा, एक्सेप्टेंस लेवल अच्छा होगा।
हम्म।
तो बच्चे आप देखो, कोई भी बच्चा तीन चार पाँच साल का, he will never write very sharp, वो हमेशा राउंडेड ही लिखेंगे, क्योंकि बच्चे में वो सारे गुण कभी नहीं होते कि उसके पास एग्रेशन है, जेलेसी है, डोमिनेटिंग है, पावर की नीड है, मटेरियलिस्टिक है, वो सब नहीं है।
हम्म। हम्म।
He is a bundle of emotions.
हम्म।
तो हर बच्चा तीन पाँच छः साल तक वो गोल गोल लिखेगा, तो बच्चों की handwriting हमेशा राउंडेड होगी। तो ये दो तरीके हैं पढ़ने के, ग्राफ कैसे पढ़ना चाहिए, तो उसकी हाइट्स होती है, उसकी विड्थ होती है, उसकी डॉटिंग ठीक हो रही है, उसमें प्रेशर कितना है, यू नो, handwriting आपका कंप्रेस्ड है या रिलैक्स्ड है, आप एक अल्फ़ाबेट हर बार उसी ढंग से ड्रॉ कर रहे हो या हर बार चेंज हो रहा है, आपके मार्जिन्स कैसे हो रहे हैं, दो लाइंस में डिस्टेंस कितना है, दो वर्ड्स में डिस्टेंस कितना है, दो अल्फ़ाबेट्स में डिस्टेंस कितना है, आपका handwriting राइट की तरफ है, लेफ्ट की तरफ है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। तो तीन सौ ऐसे पैरामीटर्स हैं जिससे वो, जैसे एक सुडोकू पजल हम लोग सॉल्व करते हैं ना, उस तरह से वो सारी चीज़ें मिला के देन इट कम्स आउट, अच्छा ये फॉर्मेट है उनका, ये सो
ओ। हाँ। हाँ। ओके। और जैसे बच्चों का हम जब ह- हस्ताक्षर देखते हैं तो बच्चों में भी अगर कोई थोड़ा मेंटल मेंटल प्रॉब्लम है या थोड़ा कुछ इधर उधर चल रहा है तो रिफ्लेक्ट होता है उसमें?
एब्सोल्युटली होता है, एब्सोल्युटली होता है। तो बच्चों में क्या होता है ना, so the right age to do analysis is seven years.
ओके। Okay.
सात साल का अगर बच्चा है तो ही इज फॉर्मिंग, मतलब उनका अभी तक क्ले है ना काफ़ी सॉफ्ट है, यू नो, उनका भी हार्ड नहीं हुआ है।
करेक्ट।
जैसे हम लोग कंस्ट्रक्शन में आरसीसी करते हैं ना, तो उसके बाद चेंजेस करने के लिए फिर छन्नी हथौड़ा लगता है, बट जो मोल्ड है उसको बहुत ईजिली कर सकते हैं।
ट्रू।
एंड बच्चा जब पैदा होता है ना तो बहुत कम चीज़ें हेरिडिटरी होती है या डीएनए से रिलेटेड होती है, बहुत सारी चीज़ें वो एटमॉस्फेयर से सीखता है। मतलब घर में अगर you know the mother and the father both are introvert या कम बात करते हैं दोनों भी, तो बच्चा अपने आप इंट्रोवर्ट हो जाएगा, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इंट्रोवर्ट होने से उसका handwriting वैसा हो जाएगा, it's it's a print of the thought, right.
hmm.
तो अगर आपको वो कम्युनिकेशन स्किल उसका बढ़ाना है, यू नो, तो वो चेंजेस कर देंगे तो वो एज में जल्दी चेंजेस हो जाएंगे।
ओ।
या
सो <clears throat> सात उम्र के अगर बच्चे को अगर आप थोड़ा सा काउंसलिंग करो Graphology से तो शायद उसका एक कोर्स ही लाइफ में चेंज हो सकता है।
या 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 yes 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 absolute absolutely absolute absolute.
इतना असर होता है मतलब हस्ताक्षर का। ओ।
So बहुत सारे लोग जो हमारे पास कोर्स करते हैं वो टीचर्स होते हैं, एंड टीचर्स सबसे ज़्यादा बच्चों का handwriting देखते हैं, तो we can go to the extent of ये बच्चा कम बात करता है या बहुत शर्मिला है या कॉन्फिडेंस नहीं है इसमें या यू नो ऑर्गेनाइज नहीं है, डिसिप्लिन नहीं है, ये सारी चीज़ें सिर्फ उनका handwriting चेंज करके हम बच्चों में डेवलप कर सकते
हम्म, और ये नेचुरली एक चेंज हो जाता है बच्चे में, जिसको मतलब ओ दैट्स ब्यूटीफुल।
हैं। नेचुरली चेंज होता है। या
और अगर आप, अ, क्या कहते हैं टीनेज में आओ, और टीनेज में जैसे कॉलेज का बंदा है, अब थोड़ा सा उधर क्या रेजिस्टेंस भी होता है कि ये क्या है यार, अब जाके मैं क्यों अपना हस्ताक्षर चेंज करूँ, यू नो मुझे कौन अभी क्या बताया बता, मतलब एक थोड़ा सा एक या आई नो एवरीथिंग वाला, तो वहाँ आप कैसे फिर डील करते हो, वहाँ क्या होता है?
हम्म राइट हम्म हम्म जी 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 I know एवरीथिंग. <laughs> So the to get into a person ना, find out the weakest link. क्या कहने से वो बच्चा मेरा सुनेगा, यू नो, वो पहले बोलना पड़ेगा। So every what is the biggest aspiration of a teenage person? I want to be rich and famous, right?
okay.
So we say that you know आपके handwriting में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप नहीं हो सकते हो rich and famous. And I am not saying, तो we have a list of all the successful people in the world and we say इनका handwriting देखो और आपका handwriting देखो, मैच नहीं हो रहा है।
hmm. हम्म।
तो जो ट्रेट्स एक handwriting में होने चाहिए, so we design a billionaire signature. ये सिग्नेचर करो, you will become a billionaire, ऐसा बोलते हैं हम लोग उनको, to get them hooked.
okay.
And then we say that when we do the analysis, तो उनको पता चलता है कि हाँ आप सही बोल रहे हो मेरे साथ, मैं, मेरे में ये निगेटिव uh, है या मेरे में ये वीकनेस है। For example you know straight forwardness, कि आपको यू नो नहीं बोलना है लेकिन आप हेजिटेट कर रहे हो कि मैं ना नहीं बोल सकता हूँ, मुझे हाँ बोलना पड़ रहा है।
हम्म।
तो people live this problems and when we say ये आपके साथ प्रॉब्लम है तो it's a very unique challenge, ये सबके साथ नहीं होता है। So it's not a general statement.
Hmm.
So then people say हाँ what you saying is right, you know I have this problem, and then they come into the listening mode.
Okay.
And in 3 to 6 months when they start the practice, they ch-, see the result, confident हो जाता है या they can say no very straightforward.
He gets convinced about the whole of.
He gets convinced basically because he gets the proof of the pudding.
Correct, correct, correct. और जैसे ही हम कहते हैं ना लाइफ पार्टनर फिर आ जाता है लाइफ में, तो there is अनदर पर्सन।
वो तो बाद में, उससे पहले, उससे पहले aptitude, right?
हाँ। okay.
Like I am a superb case of, uh, wrong aptitude. मैं 10 साल कंप्यूटर में था and I used to hate computer, but why did I get into computers?
हाँ।
Because everybody was going into computers.
Correct.
And तभी सीनियर्स और हमारे जो, uh, you know, people who guide us, uh, parents in the family, guardians in the family, they वो क्या बोलते हैं कि अभी कंप्यूटर्स में ज़्यादा स्कोप है, आप कंप्यूटर में जाइए। But my core aptitude is psychology. I should have gone into psychology, right? But वो 10 साल वेस्ट हो गए।
मगर आ, अगर कोई Graphologist आपको तब बता देता तो शायद, हाँ?
यस, यस, यस। तो बहुत बार ऐसा होता है कि, uh, what should I really take up as a career, and then we say this is the potential that you have. So एक यूनिक केस आया मेरे पास अभी, एक बच्चा आया and I said see your, your, your potential is arts and mostly into visual arts, तो कुछ फोटोग्राफी ट्राई, ट्राई करो।
okay. हम्म।
तो then the The parents said but इसको तो फोटोग्राफी में कुछ इंटरेस्ट ही नहीं है, मतलब he is never said anything about photography.
Hmm.
And then I said but एक पोटेंशियल है आप में कुछ तो, I can see that that if you get into photography आप बहुत जल्दी सीखोगे, आपका एक एप्टीट्यूड बहुत अच्छा है।
hmm. hmm.
एंड then he said अरे my grandfather was a great photographer. तो बहुत बार ऐसा होता है कि आपके पास वो कैपेसिटी आ जाती है, you know, so sometimes the third generation gets the potential, not the second generation, right?
Okay.
That is a, that is a phenomena. So some things we are blessed कि आप ये चीज़ आप करोगे तो आपको ज़्यादा सीखना नहीं पड़ेगा, आप इमीडिएटली सीख जाओगे। So those kind of real potentials that we call as a gift of the nature, that can be identified.
So ऐसा और कोई है एग्जाम्पल जहाँ पे आपने उस उम्र में बच्चे को आपने उसका कोर्स चेंज किया है?
बहुत सारे आते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स।
If you can.
अभी एक मेरे एक फ्रेंड है, उन्होंने अपने बच्चे को क्या करना है तो चलो इसको कॉमर्स में डाल दिया, एंड कॉमर्स में ही वॉज नॉट एन्जॉइंग, वो कॉलेज नहीं जाता था, बंक करता था, उसको मार्क्स अच्छे नहीं मिलते थे।
Hmm. Hmm.
नॉर्मली ऐसी जगह में लोग क्या, पेरेंट्स क्या बोलते हैं कि पढ़ाई में ध्यान नहीं है उसका, यू नो, उसको बाहर घूमना है, फ्रेंड्स के साथ घूमना है, करियर के बारे में सीरियस नहीं है। बट ये कोई नहीं जानता कि उसके लिए ये चीज़ इंटरेस्टिंग नहीं है।
Hmm.
The प्रॉब्लम हियर इज बच्चों को भी पता नहीं होता है कि मेरे लिए इंटरेस्टिंग क्या है, because they have not explored.
Hmm. Hmm.
तो we did the analysis and we say इसके लिए मास मीडिया बहुत अच्छा है, he likes you know to, uh, do all this things, creative and all those things. And then we shifted the college, उसको उसका कॉमर्स कॉलेज बंद करवा के we got him into mass media and he started working 16 hours a day on that projects, you know, and now he's actually abroad learning advanced, uh, you know, filmmaking in Vancouver.
Hmm. Oh wow. It was almost a life saved.
Life saved.
Yeah,
So that life saved या 10 साल बच गए. Like I could, you know, if I could get 10 years of my life which I wasted, then I could have really spent more time, uh, graphology या psychology में मैं ज़्यादा research कर पाता, वैसा था.
I know. Okay.
So another case, my daughter is now 21 and she got, uh, 10th में she got, uh, merit numbers, very good numbers.
Okay.
And as typical all the families से, मेरे सारे फैमिली वालों ने भी बोला कि यार इसके अच्छे मार्क्स है, इसको साइंस में जाना चाहिए.
हाँ.
But we did the analysis and we were doing the analysis. She's also a very good graphologist. तो she, she started learning जब वो 8th में थी तब से वो सीख रही है. And then we found out her, uh, you know, aptitude is, uh, arts, psychology, just like me.
Okay. Oh.
And पूरे फैमिली को हमें समझाना पड़ा कि अच्छे मार्क्स से इसका मतलब ये नहीं कि हर अच्छे मार्क्स होने वाले को साइंस में जाना पड़ेगा, यू नो।
Hmm.
तो अच्छे मार्क्स आने के बाद भी, मेरिट में आने के बाद भी हम आर्ट्स में गए and, uh, we studied, uh, mass media and now she is into I M.
You know, because she could, she got the field, she enjoyed what she was doing and that's the reason she could complete.
Correct.
तो ये एक मिसकंसेप्शन है बहुत ज़्यादा कि अच्छे मार्क आए मतलब आपको साइंस में जाना चाहिए।
सो क्या ये भी सच है? करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। सही में। सो जैसे हम अब ये Graphology is a very good clinical kind of a way of looking at it, but otherwise हम कहते हैं ना कि आप अपना पैशन खोजो, है ना, और उस पैशन को अगर आप व्यवसाय बना दो तो आप हमेशा खुश रहेंगे, बिकॉज उसमें मेहनत करेंगे आप, you know, you life like.
yes, yes. हम्म, हम्म। जी, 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 जी। राइट, राइट। तो आप खेल रहे हो और लोग आपको पैसे दे रहे हैं।
Yes,
<laughs> तो आई नेवर थॉट कि मुझे एनालिसिस को पैसे देगा, यू नो, क्योंकि ये तो मैं, you know, I am doing it for my fun.
<laughs> true,
It's like, you know, Sachin Tendulkar is playing cricket and people are paying, तो you know, he is playing and enjoying the game and people are paying, तो वैसे हो जाता है।
absolutely true. So now we come to the next phase of life, जहाँ पे आप टीन एज होते हो, जैसे एक नई पार्टनर आ जाती है, आपकी कोई अच्छे लगने लगती है आपको, है ना, कोई लड़का है लड़की अच्छे लगने, लड़की को लड़का।
हम्म, हम्म, जी, हम्म, या, जी,
तो अब ये दूसरी जब ज़िंदगी आती है, एक होता है कि आप प्यार में पड़ जाते हो या जो भी आपको कुछ चीज़ें अच्छी लगती है आप उस पर उससे बंध जाते हो, लेकिन यहाँ पे भी ज़रूरी है कि उस पार्टनर का भी हस-, हस्ताक्षर देखें, उसको थोड़ा सा पढ़ें।
हम्म, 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 हम्म।
तो या तो मतलब ऑप्शन क्या होगा कि वो चेंज करे पार्टनर, या पार्टनर मतलब उसका ह-, हस्ताक्षर पे काम करके उसको वो बनाए, कैसे इसको आप देखोगे?
So I don't know whether it's the right way to compare, but हम कोई भी एक इंस्ट्रूमेंट लेते हैं ना, कैमरा लिया या कंप्यूटर लिया या लैपटॉप लिया, तो उसके सारे फीचर्स कितने गौर से देखते हैं ना, कि इसका डिस्प्ले कैसा है, इसके स्पीकर्स कैसे हैं, यू नो, इसका क्या बोल सकते हैं, मेमोरी कैसा है और इसके फंक्शंस क्या है।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन हम जब इंसान से दोस्ती करते हैं तो उसके सारे पैरामीटर्स हम लोग जानना ही नहीं चाहते,
हम्म।
यू नो, कि on the face of face value बहुत बार हम लोग, you know, we come to conclusions.
ये प्रेम अंधा भी होता है।
प्रेम अंधा होता है, बहरा होता है, लूला होता है, लंगड़ा होता है, <laughs> राइट?
<laughs>
सारी चीज़ें होती हैं। So graphology is a very, uh, practical tool to understand a person better. It is not judging the person.
Oh, that's a very good, uh, it's understanding, it's not judging.
या, या,
Because, yeah, because वही होता है कि कई बार स्पेशली द यंग जनरेशन, आप मुझे जज कर रहे हो भाई मेरे HandwritingAnalysis से, या so that's the difference.
या, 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 right. So we call it the pathology of the mind, right?
Okay,
Pathology मतलब आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपकी एक ब्लड टेस्ट करता है, तो वी डोंट से ना doctor is judging me, he is doing the blood test to understand you better, so then I can understand कि आप में कौन से विटामिन कम है, आपको कौन सा चैलेंज है, सो उसकी मैं दवाई दे सकूँ। So graphology is like a pathological test of the mind.
Wow.
So it tells you कि अरे आपका तो ये अच्छा है, आपके तो कोलेस्ट्रॉल अच्छा है, आपका तो शुगर अच्छा है, यू नो, सो सेलिब्रेट, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Correct.
तो as a mind how you are designed वो समझने के लिए कोई टेस्ट ही नहीं है। So Graphology is the pathology of the brain.
Hmm. Wow.
So when you understand the person, like suppose, uh, you know, a, a couple is coming together and we understand the guy is having maybe high cholesterol.
Hmm.
So the girl now knows कि भैया इसका मुझे इसकी, you know, I have to take care of this, right?
Take care of his cholesterol. Correct.
तो माइंड में कि इनका थिंकिंग ज़्यादा नेचर है या इनका कम बात करना नेचर है या ये बहुत शाय है, यू नो, या this person is, uh, likes to, uh, you know travel more, right?
Hmm.
So and normally ऐसा बोलते हैं कि ऑपोजिट्स अट्रैक्ट, राइट?
Correct.
तो प्रॉब्लम यही हो जाता है कि I want to sit at home and, uh, read a book and the other person wants to go and party out, right?
Hmm. Hmm.
So it, it gets into the attitudinal challenges. इसलिए यू नो हस्बैंड वाइफ में
Hmm. सो कई बार हम मतलब हम कहते हैं कि नहीं मैं तो इस लड़की को अच्छी तरह जानता हूँ, मैं इतने साल बिताया है यार, दो साल बिताया तो मैं तो अच्छी तरह जानता हूँ, I understand her so well, but actually maybe you don't, and then Graphology helps you to really understand more because it reflects the mind, the inside of the person, and right?
हाँ, हाँ, right, yes, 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 right. So what you said, I will say something on that कि हमें ये गलतफहमी होती है कि I know this person very well.
Hmm. Hmm.
Let's understand this. We all have certain things in our mind. हमारे दिमाग में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, कुछ नॉलेज है, कुछ मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है जो मैंने किसी से नहीं शेयर किया दुनिया में अभी तक, सबके दिमाग में होगा, राइट?
Okay, yeah.
कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हम किसी से शेयर नहीं करते, दे आर वेरी पर्सनल और they are, it could be what is your real plan about life, आप पाँच साल के बाद क्या करना चाहते हो, आप इस फिलोसॉफी के बारे में क्या सोचते हो, आपकी ये चीज़ में राय क्या है, यू नो, आप लाइफ को कैसे देखते हो, are you more materialistic, more spiritual, you know, what is your opinion about relationships.
Hmm. Hmm. Hmm.
ये सारे ओपिनियंस है ना, ये हम हंड्रेड परसेंट किसी को शेयर नहीं करते। और या बहुत सारे इंसिडेंसेस होते हैं लाइफ में जो हमारे दिमाग में हम सेव करके रखते हैं और डिसाइड करते हैं कि ये तो मैं किसी को नहीं बताऊंगा, मैं ऐसे सोचता हूँ, ये मैं किसी को नहीं बताऊंगा।
Hmm. Hmm.
ये हर, हर इंसान के दिमाग में होता है, जैसे आपके और मेरे दिमाग में भी है कि
Or maybe the partner also would, you know, she wouldn't like to miss, miss the partner, or you know कि ये हाथ से निकल जाए, तो आप वो नहीं बताते हो, you know, you keep that with you for over the years.
exactly, exactly. So we always see the show the good side of us, right?
Hmm.
And so अगर हम ये कर रहे हैं तो दुनिया में सब लोग कर रहे हैं, everybody is holding something, then how can you say I know this person very well?
Correct. True. Hmm.
Because वो इंसान उतना ही बता रहा है आपको जितना बताने से
अच्छा रहेगा या जो भी एक्सेप्ट कर पाएगा।
अच्छा रहेगा। And that is why, that is why हम ये बार बार सुनते हैं कि मैं इसको पाँच साल से जानता हूँ, बट मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये ऐसे बिहेव करेगा।
ओह, हम्म,
या मैं इनको दस साल से हमारे पास ये जॉब कर रहे थे, मैंने कभी नहीं सोचा कि ये कुछ गलत करेंगे हमारे साथ।
ये ट्रेट कई बाद बाद में निकल आता है।
बाद में नहीं निकलता है, ट्रेट्स हमेशा होती है जो हमने दिखाई नहीं आज तक।
हाँ, ओके।
सो रिसेंटली एक बहुत इंटरेस्टिंग you know किस्सा हुआ, मैं आपको बताऊंगा कि I went to a business owner और उनके पास एक एम्प्लॉय थे जो दस साल से उनके पास काम कर रहे थे, और मैंने जैसे उनका Handwriting देखा तो I said इनका थोड़ा be careful, he can be a little manipulative या you know something unethical, ऐसा कुछ कर सकता है ये बंदा।
हम्म
तो he got very you know this thing apprehensive कि नहीं ऐसा नहीं है, मैं मैं इनको दस साल से जानता हूँ and he is very very honest. तो मैंने उनसे कहा कि दस साल से आप इनको ऑनेस्ट बोल रहे हो तो इसके दो एनालिसिस हो सकते हैं। एक तो he is genuinely honest which is very good, और he is not got the right opportunity yet, you know. So honesty is a test of time many times, and इसलिए हम लोग बहुत बार सरप्राइज हो जाते हैं कि ये बंदा अरे मैं पाँच साल से जानता हूँ and I never thought he will behave like this.
hmm
तो हिडन ट्रेट्स है ना, वो समझने के लिए Graphology बहुत काम करती है, right.
हम्म okay.
And many times see life में आपको सुख और दुख कौन से चैनल से मिलता है आपको, मतलब कहाँ से आता है। अगर आप दुखी हो तो किस लिए हो और आप सुखी हो तो किस लिए हो, because सुख एंड दुख आपको लोगों के थ्रू आएगा आपके लाइफ में।
हम्म हम्म
आपको कभी फर्नीचर आपको अपसेट नहीं करेगा ना, लेकिन आपका दोस्त कर सकता है और दोस्त ही आपको खुश भी कर सकता है।
हम्म True.
So ultimately we should learn the science कि मैं इंसान को पहचानूं कैसे। तो अभी हमारी हालत ऐसी है, वो जो जैसे ब्लाइंड और वो एलिफेंट की स्टोरी हमने सुनी है ना, एवरीबडी थिंक्स ये यू नो एलिफेंट मतलब एक लेग है खाली, हाँ या सो रियलिटी का पार्शियल नॉलेज होता है हमें, and that is why associations you know in people get disturb.
ओके। हम्म करेक्ट. Different versions of elephant. Reality हाँ correct. Hmm
So life में हो या पार्टनरशिप्स में हो या बॉस एम्प्लॉय रिलेशन में हो, any two people coming together. और आजकल जो स्टार्टअप्स का इतना बूम चल रहा है तो उसमें जो को फाउंडर्स एक साथ आते हैं, right, 95% of the startups fail because the co founders don't agree with each other.
हम्म hmm it's not the right marriage.
या and investors can see that कि ये इनका ना mindset मैच नहीं हो रहा है, या this person is talking this, this person is talking this, and that is why the investments don't come many times.
Hmm
And after the investment also people start thinking differently.
okay. Hmm
So how to do the compatibility between co-founders, उसके लिए भी Graphology कर सकते हो। तो any kind of partnership.
So ये जो पॉइंट हम लोग अ, पहले बोल रहे थे कि when you get married, like you find a life partner and uh, I mean there is no Graphology test done और you just get married, you, you everything is rosy and nice and you very positive about कि अभी हम लोग इसको मतलब अब तो मतलब जादू हो जाएगा लाइफ में।
Hmm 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 जी <laughs>
और फिर ऑब्वियसली कुछ ट्रेट्स आते हैं फ्रॉम बोथ साइड्स और व्हाटएवर।
हम्म।
तो उसके बाद हम कहते हैं ना कि थोड़ा सा ज़्यादा सावर हो जाता है तो हम कहते हैं कि यार अब काउंसलर के पास जाना चाहिए, राइट?
हम्म। हम्म।
तो काउंसलर और Graphology, so how does that, मतलब ये दोनों अलग चीज़ें हैं बराबर। तो Graphology भी मतलब आप हस्ताक्षर देख के आप ये रिलेशनशिप को रिपेयर कर सकते हैं, वो कैसे, अगर आप बता सकते हैं?
जी। So counseling is a fantastic process. It is a very established science. There are great psychologists in the country. But उसमें लिमिटेशन ऐसा है ना कि I have to meet that person. मुझे वो इंसान को मिलना पड़ेगा, बार-बार मिलना पड़ेगा, दो-दो तीन-तीन घंटा बात करना पड़ेगा, उनका हिस्ट्री लेना पड़ेगा, बचपन के आपके साथ क्या हुआ, आपके माता-पिता के रिलेशन कैसे थे, फिर कौन सी अच्छी घटना हो गई, कौन सी बुरी, ये सब समझना पड़ेगा।
और बार-बार मिलना पड़ता है या
उसके बाद they have you know good therapies.
Hmm,
Graphology में मुझे वो इंसान से मिलने की भी ज़रूरत नहीं है,
हम्म,
यू नो। सो अगर मुझे सिर्फ Handwriting दिया जाए और मुझे कहा जाए कि यू नो कि आप इस व्यक्ति के बारे में बता दीजिए, तो जो साइकोलॉजिस्ट या काउंसलर बता सकते हैं आपको, उनसे पाँच घंटा बात करने के बाद उतनी सारी चीज़ें हम सिर्फ उनका Handwriting देख के बता सकते हैं। सो काउंसलिंग में क्या होता है कि if the counsellor is good it is fantastic, but if I am only listening to what you are saying, और आप, आप मुझे आज पहली बार मिले हो suppose, you know I am the counsellor, you are the, so you will not open up easily ना। I will take time to trust you also, right?
correct,
तो मैं रियल प्रॉब्लम आपको बताऊंगा ही नहीं,
हम्म,
राइट? तो तीन चार पांच मीटिंग तो इसी में चले जाएंगे कि मैं इनको बताऊं नहीं बताऊं, should I open up? And every counsellor will agree to this कि तीन चार मीटिंग के बाद the client actually starts opening up to the real problems, क्योंकि it's very vulnerable for that person to share a problem, you know, he is embarrassed to share the problem.
हम्म, correct,
तो वो ट्रस्ट टेकिंग टाइम बहुत हो जाता है। बट Graphology में when I see the handwriting, I not only know the root of the problem, I also know the root cause, which even sometimes the person does not know,
oh correct,
because it's subconscious,
hmm,
right? तो वो डीप लेवल का एनालिसिस होता है, and then based on that we start, uh, giving him the counseling, you know, and handwriting therapy also.
hmm,
तो इन, इन मैरिजेस क्या होता है, या in you know man woman compatibility क्या होता है कि if you understand the person, where the person is coming from. तो साइकोलॉजी में बहुत बार ऐसे कहा जाता है कि, uh, till the age of sixteen, you know, आपको जो सीखना है लाइफ में वो आपने सब सीख लिया है।
हम्म,
After sixteen we don't really grow as a person, you know, और it takes lot of time and effort and strong, you know, uh, interventions, change.
It, it's like you come to a stage where I know, right?
हाँ, but it's a biological process.
Okay.
Till the age of sixteen ना आपका brain as a muscle is also growing.
हाँ.
हाँ.
Right? So it's growing, तो it is absorbing many things.
Okay, okay. It's a biological process also, which is
Biological process also. After 16 it becomes a solid muscle, right?
हाँ.
Now changing something becomes lot of efforts.
हाँ.
So आपने जो जो 16 साल तक सीखा है, जो जो आपका you know thought process हुआ है, 99% वो स्टेबल होगा at the end, you know, and the influence is more from the mother and the father.
Okay. Hmm.
So what the father is teaching you, you will follow till the age of 100. तो आप बहुत you know बुजुर्ग लोगों को भी सुनो सुनोगे, he is at the age of 80 और 90, but he will tell you मेरे पिताजी ने मुझे सिखाया है कि हमेशा लाइफ में ये करो।
Hmm. Hmm.
तो उसके बाद he is read he is read thousands of books, but उसके सबकॉन्शियस में क्या वैल्यू इम्बाइब हुई है जो उसके चाइल्डहुड में मिली है उसको, right?
Hmm.
So why a person is behaving like that, उसका चाइल्डहुड का रीजन होता है। तो Graphology आपको जज नहीं करता, आपको एनालाइज करके बताता है कि this is the root cause of this person, there is no intention behind this.
Hmm.
बहुत बार गलतफहमी ऐसी होती है कि ये आदमी पर्पजली कर रहा है ऐसे, यू नो, या ये गलत कर रहा है और उसको पता नहीं है और ये जानबूझ के कर रहा है, ऐसा कुछ जजमेंट हो जाता है।
Hmm.
But Graphology tells it is a process, you know, it is a side effect of what the person is gone through. बहुत बार हम इंसान को जानते हैं लेकिन उसके पीछे जो बैटल ही इज फाइटिंग वो नहीं पता होता।
Hmm.
Every person is fighting a battle which we don't know.
Hmm.
So Graphology tells you about that battle, that what is he fought, what is he fighting in the behind, and because of that वो सामने ऐसे बिहेव कर रहा है।
Okay. Oh.
तो एम्पथी बहुत इजीली आ जाती है लोगों पे। So when I meet a person now who is even insulting me sometimes, you know, उसका handwriting देखने के बाद मुझे गुस्सा नहीं आता, मुझे सिंपैथी आती है कि भैया ये he is gone through so much of trauma, you know, इसका लाइफ में इतना इंसल्ट हो चुका है ऑलरेडी, या इसको सेल्फ वैल्यू ही नहीं बची है, या इसमें सेल्फ एस्टीम ही नहीं है, इसका रिएक्शन करके he is now on the defence mechanism.
Hmm. Oh. You can see the causes.
You can see the causes.
And, uh, this works on the sexual life of the couple also.
Absolutely, absolutely.
Yeah.
See, everything is in the brain.
Hmm.
Everything is in the brain. If there is confidence, there is self-esteem, you know, then the right thoughts come. If you are under the negative, uh, thoughts of jealousy, fear, uh, you know, lack of, uh, self-esteem, then the brain will not work properly, right?
Hmm.
So all these are connected to the well-being of the mind,
Correct. Correct.
and though all those negative, uh, thoughts we can identify and we can work on that.
Yeah.
So many times ना, the therapy सिर्फ Graphology ऐसा नहीं है। हम बहुत बार बोलते हैं कि आपको स्ट्रेस है तो आप योगा करिए, आप मेडिटेशन करिए, आप म्यूजिक थेरेपी करिए।
Hmm.
So Graphology is majorly a analysis tool.
Correct.
Therapy के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, right?
Correct.
But right analysis is half problem solved.
करेक्ट। सो आप एनालिसिस करते हैं, कुछ एक डिफेक्ट्स या कुछ एक थोड़ा से ट्रेट्स हैं जो थोड़ा सा हर्डल है उसको आप नोटिस करते हो।
जी। हम्म हम्म हम्म
क्या ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एबिलिटीज़ बढ़ाना है, आप में जो खामियां हैं उसको थोड़ा सा और कुछ बढ़ाना है, किसी भी एरिया में किसी को कुछ जाना है और उसको ये क्वालिटी चाहिए, तो ये हस्ताक्षर से हो सकता है Graphology से?
हम्म हम्म जी। एब्सोल्युटली। तो करंटली हम एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं बहुत बड़ी कंपनी के लिए, I will not name them, but उनका जो टॉप मैनेजमेंट है उनको लीडरशिप डेवलप करना है उनको, you know, and leadership के लिए जो ट्रेट्स होती है ना वो सबको पता है।
हाँ, okay.
He should be a confident person, he should take decisions, he should be very practical, you know, he should be very understanding, caring, good communication, story telling अच्छा होना चाहिए, यू नो, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, रिस्क लेना चाहिए, चैलेंजेस होने चाहिए। ये सारी चीज़ें एक अच्छा लीडर बनाती है।
हम्म।
तो ये हम उस 25 लोगों का एनालिसिस कर रहे हैं और उनको कस्टमाइज फीडबैक दे रहे हैं कि आपका कम्युनिकेशन अच्छा है लेकिन आपको रिस्क टेकिंग बढ़ाना पड़ेगा, आपका रिस्क टेकिंग अच्छा है लेकिन आपको क्लैरिटी बढ़ाना पड़ेगा, और उसके लिए ट्रेनिंग और उसके लिए हैंड होल्डिंग करके सबके लिए अलग-अलग थेरेपी यू नो बना के हम लोग उन, उनका वो लीडरशिप डेवलपमेंट कर रहे हैं। So they will become better leaders.
So ये जनरली ये एबिलिटीज़ बढ़ाने के लिए या आपका जो, जो भी थोड़ा सा डिफेक्ट है उसको कम करने के लिए एक कितना वक्त लगता है?
Hmm hmm
मतलब आप अगर हस्ताक्षर को या Graphology को प्रैक्टिस करते रहो तो एक सा-, कितना वक्त लगता है कि एक बदल आने में, चेंज आने में?
right. So where does the thought stay in the in the body? Thoughts हम लोग कहते हैं मेरे दिमाग में ये थॉट्स है, तो कहाँ पे रहते हैं वो?
हाँ,
दिमाग में रहते हैं, बॉडी में उसको वाइब्रेशंस बोल सकते हैं, वाइब्स बोल सकते हैं, ऑरा बोल सकते हैं। So that is the energy, you know, every thought is the energy.
Correct,
Now science says that you get a new body every 3 months
true,
because the life of our cells is 90 days.
Yes,
So every 90 days the old cells die and the new cells come, right?
correct.
Now the cell has the biological part to it. It also has the, uh, energy part to it, right?
Hmm,
So when a cell is dying, it will transfer the in information to the new cell which is born, right?
hmm, hmm.
And that thought will be carried ahead by that cell,
It transfers the
right? तो आपकी जो मेमोरी है, आपका जो थॉट है, वो सेल टू सेल ट्रांसफर हो जाए। आइडियली 3 महीने में आपको नया बॉडी मिलता है तो आपको नए थॉट्स मिलने चाहिए, राइट?
correct.
बट नया बॉडी मिल जाता है लेकिन नया थॉट नहीं आता है, क्योंकि the old thought is transfer to the next thing, right?
Okay.
So the problem with our resistance to change is our memory, कि मुझे पता है मुझे गुस्सा आता है,
Hmm.
ये मैं दोहराता हूँ बार बार, इसलिए मुझे गुस्सा आ जाता है।
Hmm.
Very difficult to explain, but I will explain you with one example.
Hmm.
बहुत बार ना एक्सीडेंट्स में कई लोगों की याददाश्त चली जाती है, राइट?
Hmm.
उनको ये भी पता नहीं कि मेरा नाम क्या है, मैं क्या करता हूँ, राइट?
Hmm.
ऐसे इंसान को अगर कोई डिजीज़ है, हाँ मैं कहाँ हूँ, राइट, यू नो बेटर।
अगर फिल्म, फिल्मों में कहाँ हूँ मैं भाई? <laughs>
<laughs> तो ऐसे लोगों की मेमोरी चली जाती है ना, तो there is lot of research done ऐसे लोगों पे, and you will be surprised.
हम्म। हम्म।
इन लोगों को बीमारियाँ होती थी पहले, and because they forget everything, उनकी बीमारियाँ भी ठीक हो जाती है,
हम्म।
because they have forgotten they have a sugar problem,
oh.
and because they have forgotten that information is not transferred to the new cell.
Oh, wow. So mind plays such a big role. और इतना मतलब माइंड का होता है कि आप सेल में मतलब it gets into your transformation of your bodies and your evolution of your bodies.
Yes, yeah, yeah, yeah.
Oh wow, okay. So आप अभी ये इसको क्या कहते हैं कि जैसा आपने शुरुआत किया, फिर आप इस पे लगे रहे, अभ्यास किया, जो भी है, तो इसका व्यवसाय कब कैसे बना और कब बना ये आपका मतलब graphologist?
Hmm. So मैं 10 साल तक पहले, अ, जॉब करता रहा इन कंप्यूटर्स, राइट, डिजाइनिंग ये वो करता रहा, and then I got, um, bored by that field actually.
हम्म।
और तब एक वो एक ट्रेंड था सबैटिकल लेना, यू नो, कि 3 years I will now, uh, take a break and I will find my, you know, what I enjoy.
हम्म। hmm. Okay.
And I was finding something. मैं शायद बिजनेस करके देखूँ या मैं कोई नया फील्ड करूँ, कुछ मैं नया सीखूँ, मैनेजमेंट करूँ, एम बी ए करूँ, ये सब चल रहा था। एंड ये करते समय मैं बोल रहा था अपना यार Graphology भी तो थोड़ा अपना ध्यान देना चाहिए as a, as a hobby. So I started doing Graphology in my sabbatical, and वो बहुत लोगों को अच्छा लगना लगा, लगा because I was analysing and then people started referring, then I started going to parties. तो पार्टीज में हाँ, actually, actually and people used to come, अरे मेरा एक कोर्ट केस चालू है, पता चले।
इट्स लाइक मेरा हाथ देखो ना। <laughs>
तो ऐसे Graphology वो सब नहीं बता सकता, बट आपके बारे में बता सकता हूँ। And then I started analysing couples together, You know, कि आप ऐसे हो, ये आप ये ऐसे बोलते हैं, ये ऐसे बोलते हैं, आपके इनके ये चीज़ आपको अच्छी लगती है, ये चीज़ आपको अच्छी नहीं लगती, एंड दैट स्टार्टेड स्प्रेडिंग।
hmm.
तो लोग आना शुरू हो गए, and I was not assuming कि मैं Graphology फुल टाइम करूँगा,
हम्म। हम्म।
बट लोग मिलने लगे। And because I was also getting new new, जिसको हम लोग सैम्पल्स बोलते हैं, handwriting सैम्पल्स।
करेक्ट।
हर इंसान अलग होता है। जैसे दुनिया में दो फिंगरप्रिंट्स कभी मैच नहीं होते, वैसे दो हैंड राइटिंग्स कभी मैच नहीं हो जाएँगे।
हम्म। ओ,
या that is the, that is the accuracy.
मतलब अगर इवन ट्विंस, ट्विंस आल्सो मतलब बिल्कुल, ओ,
नहीं, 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 एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नहीं, नहीं। So two handwritings in the world कभी मैच नहीं होते। तो एवरी न्यू पर्सन आता है तो एक नया सुडोकू पजल आ जाता है, You know, so combinations are different.
okay.
तो वो करने में मज़ा आ रहा था। And then started people started doing, अरे then if you do this तो हमारे पूरे फैमिली का एनालिसिस करो।
हम्म।
So then I started, and then people wanted to pay, तो I didn't know how much to charge, तो I to ask some minimum, and then I started, अच्छा ठीक है, still I was not aware कि ये, ये प्रोफेशन हो सकता है।
हम्म।
Hmm.
And people were also telling around me,
तभी Graphology चलन में नहीं था उतना, मतलब एज अ प्रोफेशन बिल्कुल हाँ।
तभी बिल्कुल नहीं था, बिल्कुल नहीं था, इंडिया में नहीं था। Actually it is a very established science in Europe.
हाँ, so basically how did it originate from and क्या ये ट्रेडिशन रहा है अपना Graphology since whatever years ago and ऐसा कुछ रहा है क्या Graphology का?
So I, I strongly believe that India is the root of all the sciences, right?
okay.
So we have heard these three words, Tantra, Mantra, Yantra, right?
okay.
Tantra is the technology, yoga, you know, Mantra is the chanting.
हाँ। हाँ।
What is the Yantra? Yantra is formation of lines.
Okay.
We have Sri Yantra, you know, we have Saraswati Yantra.
हाँ।
So the way we write, that writing formation creates energy. Okay. So this is the root of how your writing can generate energy in you. And then it went to the West, और अभी यूरोप में इस पे रिसर्च चल रहा है, and they call it the sacred geometry.
Okay.
Sacred geometry. So symbols have, uh, energy powers. So the way you create a symbol, it will create that kind of energy around that. So that is the root of the science, and that is connected to, uh, the handwriting.
How many years back? कितने साल हो गए होंगे मतलब रफली?
No idea. I, I am, I am not aware about that.
अच्छा, okay, but it's okay, okay.
But it is the Tantra Mantra Yantra. It is, I think, from the very ancient, very, very ancient.
Quite very ancient times. हाँ।
Many, many caves are, you know, have this information about symbols.
Okay.
Yeah, yeah. Many, you know, carving on the cra-, caves. बहुत सारा information है उसमें.
ओ।
So interestingly again, because it is graph and logy, then it is not limited to English only.
हाँ। Correct. हाँ, सो लैंग्वेज का इसमें कोई वो नहीं है, there is no, I mean every लिपि और एवरी लैंग्वेज का script is like Graphology for you.
Yeah, script. Yeah, yeah. So it's graph and logic. So any graph that you make, you know, is an analysis. तो तीन साल का बच्चा अगर एक चौक लेके घर के दीवार पे भी कुछ बनाएगा, so that is also the imprint of his thoughts.
हाँ।
If he's making mountains, then why is he making mountains sharp and why is he not making round?
hmm. हम्म।
तो ये दोनों में फर्क है. And that says about, uh, that person's, that child's thinking.
हम्म।
So बच-, जो बच्चे लिख नहीं सकते ना, उनको हम लोग, we have developed a ability to read paintings now,
Oh, okay.
because painting is also a graph, you know, it's a formation of line.
Absolutely.
So we do drawing analysis. तो तीन चार पाँच साल के बच्चे को हमको एक छोटा ड्राइंग बनाने के लिए बोलते हैं कि आप उसमें माउंटेन बनाइए, एक रिवर बनाओ, एक घर बनाइए, एक पेड़ बनाइए, थोड़ा सन बनाइए। And the way he draws the painting is the interpretation what is he going through.
Oh.
And we can analyze the person's traumas through that, the child's trauma, to the extent of physical and sexual abuse
Oh.
is shown in the painting.
Wow.
To the, that level we can, you know, go as a graphology analysis.
Wow. So I think this, I mean, कहते हैं कि जब बच्चे छोटे हैं तो एक बार कर ही लेना चाहिए Graphology टेस्ट, है ना?
कर ही लेना चाहिए, seriously, seriously.
It becomes a very nice, I think it should be a mandate also in a way.
Yeah. So another angle to this is, how can you become a good parent?
Hmm.
You can become a good parent only when you understand yourself better,
Hmm. Hmm.
right? I am saying this and why I am saying this, ये दोनों चीज़ आपको पता होनी चाहिए.
Hmm.
Like why I get troubled when my child says this or my child behaves this, and why am I saying, you know.
Hmm.
So बहुत बार आजकल ना बच्चे कंप्लेंट करते हैं हमको जब स्कूल में जाते हैं uh, कि there is lot of pressure from the parents that they should be good in everything.
Hmm.
So बच्चे को इंटरेस्ट है या नहीं है, फिर भी the parents will send them to the to the this thing. तो अगर मेरे मेरे पेरेंट्स ने समझो मुझे म्यूज़िक क्लास के लिए अलाउ नहीं किया था, तो मैं डेफिनेटली मेरे बच्चे को म्यूज़िक क्लास में भेजूंगा, उसको जाना है या नहीं जाना है।
Hmm. हाँ।
So the parent has to understand this is the this is the trap, you know, that what I am not able to do, I'll get it done from the child.
hmm. Child.
So if a parent learns graphology, then he will understand why am I expecting like this,
Hmm.
and then he'll become a better parent.
Wow. So अब ये बताइए, आप इसको प्रोफेशनली आप इसको कैसे अप्लाई कर रहे हैं, मतलब किस एरिया में अप्लाई कर रहे हैं? मतलब ये तो फैमिली तो समझ में आ गया, यू नो, यंग से लेके चाइल्ड से लेके शादी होने के बाद, पर आप इसको प्रोफेशनली भी यूज़ कर रहे हो, Graphology को ये कर रहे हो, और आप इसको आप प्रोफेशन, आप इसको कहाँ कहाँ किस एरिया में इसको अप्लाई कर रहे हैं?
Yeah. So see, wherever there are human beings and we need to understand human beings, वो हर जगह पे इसका यूज हो सकता है।
hmm.
So we spoke about child, their development, then we spoke about teenage में उनके challenges, फिर वो कपल्स में जाएगा, राइट, उन फैमिलीज में हो सकता है।
कपल्स, फैमिलीज,
Then he goes into uh, his career,
correct.
right. अब कॉर्पोरेट्स में we work with lot of corporates, तो कॉर्पोरेट्स में क्या होता है, जब आप इंटरव्यू लेते हो एक इंसान का, सो हाउ विल यू जज कि ये पर्सन कैसा है, you know, because the track record will be one story, right, but there is a innate tendency also that जो ढूंढना चाहिए आपको, वो समझ में आएगा आपको Graphology में।
hmm. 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 हम्म।
सो बहुत सारे कॉर्पोरेट्स के पैनल पे हम हैं, एंड एचआर में या कॉर्पोरेट में एक टर्म यूज करते हैं कि the person does not join the company, the person joins the culture of the company, you know, और the person never leaves the company, he quits the boss of the company.
hmm.
You know, many times people who leave the company, they don't like the boss. They have nothing to do with the company because they don't have the access to the company.
hmm. Hmm.
Whom they are dealing with, किससे रोज बात कर रहे हैं? बॉस के साथ।
हम्म।
तो बॉस एंड एम्प्लॉय का कंपैटिबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। ओके।
लाइक मैं, मुझे अगर सेल्स पर्सन हायर करना है तो बिकॉज वो पहले जहाँ पे जॉब करता था वहाँ पे he was a very good salesman, तो वी टेक हिम हियर, अरे he is a very good salesman, उसको यहाँ पे लीजिए।
हम्म।
But maybe he was a good salesman because he had a compatible boss. I am not saying good और bad,
hmm.
you know, compatible boss था, वो इक्वेशन अच्छा था, इसके लिए he could bring out the best in him.
हम्म।
तो बहुत बार एक अच्छे कैंडिडेट को लाके भी हम अगर एक नॉन कंपैटिबल बॉस के साथ उसको बिठा देंगे, राइट, तो वो, वो जो, वो जो मैजिक है वो नहीं होगा।
हम्म।
And most of the, uh, money is spend in this attrition. लोगों को हायर करो, उनको ट्रेन करो, फिर दे आर नॉट मैचिंग, फिर एक साल के बाद चले जाते हैं, तो बहुत पैसा वेस्ट हो जाता है इसमें, टाइम भी वेस्ट हो जाता है।
टाइम भी।
तो यहाँ पे भी play a major role.
Hmm.
Like when we are recruiting, we will say this person is good, but tell me who is you going to report to, and उनका भी सिग्नेचर लेते हैं हम, एंड देन वी से नहीं, इनका कंपैटिबिलिटी इनके साथ नहीं होगा, इनको आप इनके साथ काम करने के लिए बोलिए, and then they will work out. So a team is formed very nicely, like we are doing for husband wife, we are also doing for boss and employee.
hmm. Correct.
Corporate is also a marriage, right?
True.
Because you are spending most more than 8 to 10 hours daily with that person, तो एक कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए।
सो आप एक थोड़ा एग्जांपल बता सकते हैं कि जहाँ पे आप, उन्होंने आपका सुना है and that is become very productive, और कई बार ऐसा होता है कि नहीं सुना नहीं है, वहाँ पे ऐसा आपने बोल दिया था कि उन्होंने और ऐसा हो गया, you know इट एक्चुअली डैमेज्ड, ऐसा कोई आप उदाहरण?
हम्म, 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 hmm, हम्म। बहुत बहुत सारे किस्से, और 90% ऑफ द टाइम ना लोग सुनते नहीं हैं, because the science is very new and people want to, uh, believe more on their own experience.
हम्म। correct. Hmm.
Like you know, I know this person, मैंने उसका इंटरव्यू लिया है, मैं उससे बात किया हूँ, मुझे बहुत कॉन्फिडेंट लगा, ही इज़ वेरी ऑनेस्ट। इतने सारे कंक्लूजन्स ना एक घंटे के मीटिंग में निकाल लेते हैं, but I can act to be honest, you know.
hmm.
And these days अभी मार्केट में ऐसे कोर्सेज भी मिलते हैं कि how to give a interview, right?
hmm.
तो उनको पता है कि क्या पूछने वाला है and what he wants to listen, तो they crack like that.
हम्म।
And बहुत सारे बार मतलब आप ट्रैक रिकॉर्ड देखोगे या आप बैकग्राउंड, अ, स्क्रीनिंग करोगे, लेकिन टेंडेंसीज का कोई, अ, यू नो प्रूफ नहीं है अभी तक।
हम्म।
अगर उस बंदे में टेंडेंसी है टू, अ, चीट द कंपनी या you know reveal the trade secrets to somewhere और समथिंग लाइक दैट, अनएथिकल समथिंग, पता भी नहीं चलता, और 10 साल उसका कोई रिकॉर्ड भी नहीं होगा।
करेक्ट। हम्म। ये तो, ये तो एक इंटरव्यू में पता भी नहीं चल सकता बिल्कुल। हम्म।
And suddenly he comes and finds एक अच्छा अपॉर्चुनिटी एंड देन उसका वो टेंडेंसी बाहर आ जाता है।
हम्म।
Like see these days we, you know, I don't want to mention that, but वो जो एक, uh, uh, two people coming together, you know, g-, girlfriend, boyfriend, and then, you know, the things happening with the girl, and then the girl is surprised, how can this guy behave so, uh, badly, you know, and, uh, दो तीन साल they are together and they are, you know, knowing each other very well.
hmm. hmm. And suddenly this trait is
Suddenly this trait comes up, you know. Now these are the traits, you know, जो आपको बिहेवियर में नहीं दिखेंगे।
hmm. Hmm.
ये समझाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कि आपको बिहेवियर में वो सारी चीज़ें नहीं दिखेंगी, लेकिन वो टेंडेंसीज है,
Because it's there in the psychology or somewhere hidden in the psychology.
is there in the psychology. Yes, yes. और एक अगर उसको पोषक वातावरण मिलेगा तो वो टेंडेंसी बाहर आ जाएगी।
Oh. So जैसे आपने कॉर्पोरेट में बताया, वैसे आप और किस एरिया में काम कर रहे हैं Graphology को लेके?
हम्म। सो कॉर्पोरेट्स में ज़्यादा होता है, कॉर्पोरेट्स में ज़्यादा होता है, एंड देन पर्सनल एनालिसिस होता है।
हाँ।
Uh, people come for, uh, uh, personality development also, like, uh, you know, I want to develop myself, या this is the challenge, uh, you know, I am facing, I am not able to speak confidently, और मुझे, या I want to, uh, uh, leave the job and start a business, तो मुझे बिजनेस करना है लेकिन मुझे डर लग रहा है, तो मैं क्या करना चाहिए, एंड थिंग्स लाइक दैट।
मैंने ये भी okay. करेक्ट। हाँ। हम्म, हम्म।
तो वो जो एक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट वाली जितनी चीज़ें हैं वो सारी हम कर सकते हैं। जो चीज़ मैं दस साल से ट्राई कर रहा हूँ कि मैं अपने अंदर चेंज करूँ, यू नो, तो it could be all the negative, uh, सोच, जैसे टेम्पर या इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स या लैक ऑफ कॉन्फिडेंस या कम्युनिकेशन अच्छा करूँ या मुझे कॉन्फिडेंट होना ज़्यादा, यू नो, ये सारी चीज़ें Handwriting से चेंज हो सकती है।
हम्म। ओके। सो मैंने सुना है आप क्राइम में भी काम कर रहे हो, मतलब फॉरेंसिक्स डिपार्टमेंट में भी।
क्राइम में करते हैं हम, राइट। सो कॉर्पोरेट में और एक ऐसा बहुत बार होता है कि, आ, बहुत सारे क्राइम्स होते हैं कॉर्पोरेट्स में, but they don't want to go the legal way, right.
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब एक अभी रिसेंट था कि, आ, एक वॉशरूम में जो मिरर होता है उसमें, आ, somebody with a marker wrote something about somebody on the, uh, washroom mirror, derogatory कुछ तो था, यू नो, इंसल्टिंग था कुछ तो।
हम्म। hmm. डेरोगेटरी कुछ लिखा है। हम्म।
Now, uh, how to find out, and interestingly उस बंदे ने मार्कर से लेफ्ट हैंड से लिखा था।
hmm. ओके।
लेफ्ट हैंड से लिखा था मतलब क्या कि मेरा Handwriting किसी को समझेगा नहीं, but the mind is so, uh, you know strong.
correct. अच्छा, यहाँ पे एक सवाल उठता है कि ऐसा, अ, लिखा हो किसी का तो आप ये, अ, फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये औरत ने लिखा है कि मेल ने लिखा है कि फीमेल ने लिखा है?
हम्म। नहीं, नहीं, हाँ, सो right, right. So there are certain things Graphology can not say, because जैसे मैंने बताया कि हम लोग थॉट्स का एनालिसिस करते हैं, राइट।
okay. हाँ।
तो थॉट्स को जेंडर नहीं होता, right.
करेक्ट।
A man can be more feminine and a female can be more masculine.
Correct.
So is the energy masculine और इज द एनर्जी फेमिनाइन, इतना बता सकते हैं, बट जेंडर क्या है, ये Handwriting मेल है या फीमेल है, ये नहीं बता सकते।
हाँ।
अच्छा।
ऑल्सो एज नहीं बता सकते,
ओके।
क्योंकि अगर 16 साल का बच्चा मैच्योर्ड है तो वो मैच्योर्ड Handwriting होगा, and at the age of 40 the person is not matured, तो वो इमेच्योर्ड Handwriting है।
हाँ। इमेच्योर होगा।
So I Q is not connected to age.
O, hmm.
One more thing we can not say कि ये राइट हैंडेड पर्सन है कि लेफ्ट हैंडेड पर्सन है, ये भी नहीं बता सकते, because it is the trained hand and the not trained hand, that's only the difference, right?
अच्छा। okay. okay.
So the right hand will also do the same, uh, interpretation and the left hand will also do the same. I have so many cases, one of my students जो 20 साल he was writing with the right hand and then he had accident, तो उसका हैंड में वो लगाया, यू नो जो लगाते हैं whatever, and there was a limitation for writing.
हाँ। Correct.
So after 20 years he started learning to write with the left hand and now he writes smoothly with the left hand.
hmm.
तो जितना स्मूथली राइट से लिख सकते हैं उतना ही स्मूथली लेफ्ट से भी लिख सकते हैं।
ओ।
So that becomes the active hand, that's it.
अच्छा, आप वो जो बता रहे थे कि किसी ने ऑफिस में, अ, जो मिरर पे लिखा था, तो उसका क्या हुआ आगे, कैसे आपने उसको एनालाइज किया?
So उसमें बहुत बार लोगों को ऐसा लगता है कि एज अ Graphologist हम Handwriting का जो लुक है वो देखते हैं।
हाँ।
So it that is not the case. तो उस बंदे ने क्या किया था कि उसने लेफ्ट हैंड से लिखा था और लेफ्ट हैंड से बहुत ही डिफरेंट Handwriting आया था, मतलब left hand is not your trained hand and people think कि मैं अगर लेफ्ट हैंड से लिखूंगा तो मेरा Handwriting कैसे समझ में आएगा।
correct. हम्म।
But the catch here is कि अपना Handwriting में एवरी अल्फाबेट ना हैज़ अ फॉर्मेशन स्टाइल।
हम्म।
जैसे आप डी एक तरह से लिख सकते हो और मैं किसी और तरीके से लिख सकता हूँ, तो वो जो, वो जो पाथ है वो ब्रेन में सेव्ड है, राइट।
हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे अगर मैं आंख बंद करके भी कुछ उठाऊं तो उसी तरह उठाऊंगा जैसे मैं आंखें खोल के उठाऊंगा, तो मेरा जो पकड़ने का तरीका है वो सेव है माइंड में, राइट।
करेक्ट। आदतें सेम है।
ये फिंगर ऐसे होगा, ये फिंगर ऐसे होगा एंड ऑल दोज थिंग्स। तो डी अगर मैं लेफ्ट हैंड से एक तरीके से लिखता हूँ तो लेफ्ट से भी मैं उसी तरीके से लिखूंगा,
ओके।
राइट। एंड हर एक अल्फाबेट के 10-10 फॉर्मेशंस होते हैं, 15 फॉर्मेशंस होते हैं। यू नो, अगर आपको ई देखना है तो ई 10 टाइप से लिखे जा सकते हैं, अगर आपको वाई देखना है तो वाई 25 टाइप से लिखे जा सकते हैं, अलग-अलग।
हम्म।
उसका एंड स्टेट होगा, वो राउंड होगा, वो लेफ्ट में होगा, राइट में होगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा। तो वो उस तरह से क्यों है? क्योंकि वो मेरी सोच से कनेक्टेड है, मेरी एक थॉट है वो।
हम्म।
So alphabet is the graphical representation of the thoughts, right.
hmm.
अगर मेरे दिमाग में एक थॉट है, uh, that I want to save money, तो वो अल्फाबेट उस तरह से आएगा बिकॉज वो graphical interpretation of my thought है।
hmm. हम्म।
सो अगर मैं राइट हैंड से वो थॉट लिखूंगा तो मैं लेफ्ट हैंड से भी वही लिखूंगा, राइट।
हम्म।
तो सारे अल्फाबेट्स का एक ही पैटर्न मैच हो जाएगा एक ही पैटर्न लेफ्ट हैंड से भी वही आएगा, राइट हैंड से भी वही आएगा, तो यू अंडरस्टैंड ये पर्सन इसका, इसका Handwriting है, क्योंकि राइट हैंड से ये सारे पैटर्न्स आते हैं, लेफ्ट हैंड से ये सारे पैटर्न्स आते हैं।
हम्म। हम्म। ओके। ओ okay.
फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सात लिख के उसमें एक ऐसे डैश देता हूँ, कुछ लोग का आदत होता है ना, they write seven and they put a dash.
Correct, correct.
Now if I am writing with the left hand, I will still have the seven and I will put the dash.
या
It will be a different look of the alphabet और the letter, but the formation will be same,
correct, correct. या
right? जैसे मैं वाई राइट हैंड से लिख के नीचे आके छोड़ देता हूँ, तो मैं लेफ्ट हैंड से लिखते समय भी नीचे आके छोड़ दूँगा।
हाँ। हम्म, क्योंकि mind works the same.
माइंड का शेप जो है वो सेम है, लुक बहुत डिफरेंट होगा, but formation lock हो जाएगा आपका।
Obviously left and right formation.
That is how we do.
तो जैसे ये फॉरेंसिक क्राइम में भी आपका कंसल्ट, आप कंसल्ट करते हैं, तो ये इसके बारे में आप बताइए।
जी जी। फॉरेंसिक में दो पार्ट है, एक, एक को बोलते हैं कि handwriting expert.
हम्म। हाँ।
I am not a handwriting expert, I can do that work, मैं वो काम कर सकता हूँ।
okay.
Handwriting एक्सपर्ट मतलब ये ओरिजिनल सिग्नेचर है और ये डुप्लीकेट सिग्नेचर है, इसको बोलते हैं known and doubt, Right?
फॉर्जरी। correct.
तो फोर्जरी वाला तो आपको मैच करके सिर्फ बताना है, उसको बोलते हैं Handwriting एक्सपर्ट।
करेक्ट।
हम जो करते हैं ना वो read the psychology of the person through the handwriting, right?
हम्म।
So handwriting can become a lie detector test. Now I tell you very interesting किस्सा।
हम्म।
अम, एक हमारे क्लाइंट थे जहाँ पे I used to go as a graphologist, सौ लोग वहाँ पे काम कर रहे थे एंड वहाँ पे ना किसी ने बार बार ना छोटी छोटी चोरियाँ हो रही थी। किसी का मोबाइल चला गया, किसी का वॉलेट चला गया, किसी का पेन चुरा लिया, किसी का कोई चीज़ चुरा, तो पीपल वर इरिटेटेड, अरे ये क्या करे और इसके लिए क्या कर सकते हैं ना, पुलिस पुलिस में जाना, don't want to go.
हम्म, हम्म, हम्म।
So एक दिन बहुत बड़ा चोरी हो गया कि किसी ने सेफ को तोड़ के पैसे निकाल लिया, राइट?
ओके।
एंड ये काफ़ी पुराना है, तब सीसीटीवी वगैरह कुछ था नहीं तभी।
हम्म।
तो मैंने क्या किया, मैंने बोला चलो सब सौ लोगों को बुलाते हैं और सबसे ये लिखवा के लेते हैं कि आपने सुबह से क्या क्या किया वो लिखिए।
हम्म।
तो लोगों ने लिखा कि मैं नौ बजे आया, फिर मैंने कॉफ़ी पी, फिर मैंने ये मेल भेजा, फिर मैंने इनको फ़ोन किया, फिर मैं टाइम वाइज हाँ, दस से साढ़े दस में कॉफ़ी पिया, साढ़े दस से ग्यारह मैं कुछ टाइप कर रहा था, फिर ग्यारह बजे मैंने इनसे मीटिंग की, फिर बारह बजे मैं लंच के लिए गया, फिर एक बजे मैं वापस आया।
हम्म। हम्म।
ऐसा आपको लिखना है।
हाँ।
नाउ व्हाट हैपेंस इज, अगर मैं आपके पास से कुछ पूछ रहा हूँ कि आप कल क्या कर रहे थे, तो आप याद करके लिखोगे ना, राइट?
सही में।
क्योंकि ये कल की याददाश्त है।
करेक्ट।
और मैं अगर आपको पूछूँ आप कल क्या करोगे, तो आप सोच के लिखोगे, याद करके लिखोगे एंड सोच के लिखोगे।
करेक्ट।
तो याद करके लिखते समय ना हम लेफ्ट ब्रेन यूज करते हैं, because left brain is the storage, it remembers the memories.
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और हम सोच के जो बोलते हैं उसमें हम राइट ब्रेन यूज करते हैं, because it is creativity, right?
हम्म।
तो अगर एक इंसान को मैं बोलूं कि आप कल दिन भर क्या कर रहे थे ये लिखिए, और उसने वो लिखने के लिए अगर राइट ब्रेन यूज किया, इसका मतलब वो झूठ बोल रहा है।
हम्म।
ओ हम्म
क्योंकि कल के लिए मुझे क्रिएटिव क्यों होना पड़ेगा, मुझे तो याद करके लिखना है सिर्फ।
हम्म
तो वो बंदा जैसे दोपहर को समझो दो बजे चोरी हो गई थी या तो सुबह से उसने चालू किया लेफ्ट ब्रेन से लिखना कि मैं नौ बजे आया, फिर मैंने ईमेल चेक किया, फिर मैंने ये किया, फिर बारह बजे तक उसने बराबर लिखा और बारह से दो के बीच में उसने चोरी की है।
just a narrative of hmm hmm हम्म
अब उसे वहाँ पे स्टोरी बनानी है, तो he shifted to the right brain.
हम्म hmm hmm
तो एक बजे मैं एक्चुअली बुक पढ़ रहा था, फिर मैं दो बजे चाय पीने गया, ये पूरा अभी राइट ब्रेन से आ रहा है।
hmm हम्म
तो ये shift from the left to right ना, ये Graphology में दिखता है।
ओ
And then we say that ये बंदा झूठ लिख रहा है, और वो सौ लोगों में से किसी से बात किए बिना वी कुड फाइंड आउट ये बंदे ने चोरी की।
ओके
So it is a lie detector test also,
ओ wow
right.
कमाल है।
So बहुत बार लोग मेरे पास ना लव लेटर्स लेके आते हैं
<laughs> Okay, that's interesting. <laughs>
and the writer is saying मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, बट Handwriting कुछ और ही बता रहा है।
हाँ।
<laughs>
<laughs>
राइट।
डुअल पर्सनालिटी बिल्कुल मतलब
या तो ये गलत फहमी है कि हम आपने जो लिखा है ना वो पढ़ के एनालाइज करते हैं, वो पढ़ के एनालाइज नहीं करते हैं, राइट।
हाँ।
आपने कैसे लिखा है और वो शेप्स और फॉर्मेशंस क्या बता रहे हैं।
वाह yes
Yeah, so it's a lie detector test also, you know. So if you write something which you don't mean to, if you're not thinking it, you know, you're not honest with your content, we can identify कि ये झूठ बोल रहे हो आप।
ओ हाँ।
या जैसे कम्युनिकेशन में स्टैमरिंग होता है ना, जैसे समझो कल मैं दिन भर सोया था घर पे और आपने पूछा तो कल क्या किया, तो कल तो मैं एक मीटिंग था, फिर मेरा, अ, एक दोस्त के पास गया, फिर, अ, मेरा एक दूसरा क्लाइंट के पास गया, तो ये अ जो आ रहा है ना, राइट, ये क्रिएटिविटी टाइम है।
ओ हाँ। हाँ। हेजिटेशंस जो है। हाँ। करेक्ट। आप बना रहे हो कहानी को।
तो जैसे ही, हाँ, तो, अ, सोच के मैं बता रहा हूँ ना, तो आई मोमेंट्स भी ना राइट में लेफ्ट में होती है बाय द वे।
करेक्ट।
अगर आप याद करके बोल रहे हो तो आपकी लेफ्ट साइड में जाएँगी, आप सोच के बोल रहे हो तो राइट साइड में जाएँगे, राइट।
करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो ये जो स्टैमरिंग है कम्युनिकेशन में, ये राइटिंग में भी आता है।
हम्म।
तो अगर मैं झूठ लिखूँगा कि कल मैं मीटिंग में था, तो स्पेस बढ़ जाता है अपने आप Handwriting में।
हम्म। हम्म।
एंड ये समझ में आता है कि ये इतना स्पेस क्यों आ रहा है, क्योंकि ये कुछ सोच रहा है।
हम्म।
और अगर मुझे एज इट इज लिखना है तो मुझे सोचने की जरूरत नहीं है ना, आई विल राइट टक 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 एक पीछे लिख लूँ।
हम्म। हम्म।
तो these are the technicalities of how to find out the lie detection.
Okay.
झूठ और सही हम लिखावट में पढ़ सकते हैं।
ओ नाइस। सो अभी आपको लगता है कि Graphology is properly accepted as a profession in different areas? मतलब पहले जैसा था कि नहीं ये Graphology तो प्रोफेशन कैसे हो सकती है, ये तो पता नहीं क्या हॉबी कर रहा है, बट अभी इसको प्रोफेशनल स्टेटस आ गया है।
सो, अभी भी वी आर स्ट्रगलिंग because जो लोगों ने एक्सपीरियंस नहीं किया है, you know, and it is not a trusted और it is not a certified science in India yet.
हाँ।
But if you talk about other countries like European या Israel, if you say Israel army में Graphology एक डिपार्टमेंट है, या so it is so developed there.
Okay. okay. ओ।
And US and Canada में, uh, if I analyse your handwriting without your permission, you know, you can sue me for that.
हाँ। अच्छा।
इतना सीरियस उनको लेते हैं वहां पे, because it is like peeping into your personal life without your permission,
ओ। O.
right?
But Israelis, that is why they are more brilliant and उनका जो इंटेलिजेंस है वो that is one another.
Whatever, whatever, yeah. But it is a certified science there. It is a legal profession, like we have lawyers and CAs and doctors.
हाँ।
वहाँ पे Graphology एक अच्छा प्रोफेशन है।
ओ, has a status.
Hundreds of authors are from Israel in Graphology.
oh, हाँ।
Hundreds of authors, they have written the book.
okay.
अब इसमें दूसरा एक एंगल देखिए कैसा है कि Graphology is not a universal science.
हाँ। हाँ।
It is not a universal science. Like अगर आप इंडिया में साइकोलॉजी का स्टडी करोगे तो आप दूसरे कल्चर में जाके साइकोलॉजिस्ट नहीं बन सकते हो,
ओके।
बिकॉज ये कल्चर के जो नॉर्म्स है that also you have to understand to understand the behaviour, right?
हाँ। Understand and correct.
For example India में अगर 40 साल का एक बंदा अपने माँ बाप के साथ फैमिली में रह रहा है तो हम उस बच्चे को क्या कहेंगे, उस आदमी को क्या कहेंगे?
हम्म। वो फैमिली मेंबर हो गया ऑलमोस्ट, राइट?
नहीं नहीं नहीं, so that person is responsible, you know, for the family, he is taking care of the parents, he is more responsible, blah blah blah.
हाँ। Care of the family, correct.
यही अगर आप वेस्टर्न कल्चर में जाओगे और 40 साल का एक बंदा पेरेंट के साथ रह रहा है तो उसको क्या कहते हैं?
हाँ। हाँ। Is a burden.
He is a burden, he is not confident, he is not confident to stay away from the parent.
या या away from the family, और जो उनके कल्चर में है ही नहीं मतलब।
Culture में है नहीं। So the analysis of the situation changes from culture to culture.
hmm.
तो जो फॉरेनर्स बुक लिखते हैं Graphology का, that is from studying their culture, and that is why you cannot learn Graphology just by reading international books, क्योंकि they are written on their culture,
हम्म। Okay. ओ। correct.
right? India में अगर आएंगे तो आपके सिस्टम्स बदल जाते हैं, कल्चर बदल जाता है, you know, the way we look at things बदल जाते हैं, सोच बदलती है, यू नो, आपके, आपके वैल्यूज बदलते हैं, and based on those values you have to analyse.
correct. सोच बदलती है ना। correct.
So वो शिफ्ट होना बहुत, uh, यू नो, uh, डिफिकल्ट है। So I did analysis of 1 lakh people.
Okay.
1 lakh लोगों से मैं ऐसे मिला हूँ आपके जैसे और उनका handwriting देखा है, and then I have derived certain things which are Indian Graphology.
ओ।
जो बुक्स में अलग है, इंटरनेशनल बुक्स में, लेकिन for the Indians it is different.
हाँ. So what is that little difference if you can just one of हाँ.
So one of the analysis, you know, like one says that he is staying with the parent, you know, or he is very close to the parents or attached to the parents.
हाँ. हाँ.
तो इंडिया में उसका एनालिसिस अलग है, वेस्टर्न में उसका एनालिसिस अलग है, राइट?
हाँ. Correct, correct, correct.
जैसे इंडिया में ना गुरु बंधु करके एक, एक रिलेशन है, like there is a guru and there are two followers, so they become brothers,
Correct. Yes. Almost like not blood brothers, but brothers. Yeah.
guru बंधु. अब ये इमोशन है ना, इमोशन ये वेस्टर्न में कम है, बहुत बहुत कम जगह पे मिलेगा ब्रदरहुड फीलिंग।
हाँ. हाँ. True.
जैसे महाराष्ट्र में पंढरपुर में लोग वारी में जाते हैं, so so for a stranger also they will hug, you know, a man will hug a man, right?
हाँ, they are like family. Correct.
वो जो ब्रदरहुड है ना, वो सिर्फ इंडिया में ज़्यादा दिखेगा, आई थिंक सो, वेस्टर्न में कम दिखेगा।
Hmm.
So if author is from western culture and is analysing that, so it may be misunderstood here.
Oh, true.
So those kind of Indian values you need to learn to, you know, analyze in, in that way.
True. So you have to look at from the context of values and culture of that part and that region of the, and then you analyze Graphology also, right?
Yeah. Yes, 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 yes. Yeah.
Very nice.
Correct, correct, correct.
आप अभी मेरे ख्याल से ट्रेन भी कर रहे हो लोगों को?
जी जी, हमारी एक इंस्टीट्यूट है, the Graphology Research Institute.
हम्म।
We have trained more than 8,000 people now and they are all professionals.
oh.
HR जो फील्ड होता है उसमें Graphology बहुत काम करता है because it is for recruitment.
हाँ।
जो काउंसलर्स होते हैं उनके, उनके लिए Graphology बहुत यूज़ होता है बिकॉज एक बंदा मुझे क्या बता रहा है and what he knows is different, right?
यस। हाँ। correct.
In fact homeopathy doctors बहुत Graphology सीख रहे हैं आजकल, बिकॉज होम्योपैथी में आप जाएँगे तो आपकी पूरी हिस्ट्री पे यू नो पूछते हैं कि आपको ठंडा अच्छा लगता है, गर्म अच्छा लगता है, आप रोते हो, आप नहीं रोते हो, आपका रिलेशन विद द फादर कैसे था।
ओ। हाँ। करेक्ट।
तो ये सारा पूछने की ज़रूरत नहीं है, इतना इन्वेंट्री और हिस्ट्री पूछने की ज़रूरत नहीं है।
ओ यस।
Graphology can be done. So most of my students have done this. तो काफ़ी स्टूडेंट्स मेरे होम्योपैथी डॉक्टर्स हैं and they make the patients right now.
हाँ। ओ।
आप लिख के आइए, कुछ भी लिखिए and then we'll understand your behaviour. आप ये 25-30 घंटे में सीख जाते हैं, राइट?
कितना लंबा कोर्स होता है आपका? अच्छा।
तो 4 संडेज में हो जाता है। And now after Covid we have put it online, तो हमारे, मेरे सारे वीडियोस उसमें डाले हैं and you can study at your own pace also.
ऑनलाइन आल्सो।
So teachers very very useful, HR managers very useful, counsellors के लिए very very useful, and recruitment में जो होते हैं वो lot of, you know you can use that. And anybody who wants to change something about themselves, any kind of self help support you need, Graphology उनके लिए बहुत अच्छा है।
hmm. Correct. या आई थिंक या आपने किताबें भी लिखी हुई है ना Graphology पे?
Trainers, coaches, you know, all those people. जी जी जी, तो मराठी में मैंने बुक लिखा पहला, इंग्लिश वर्जन अभी इज ऑन द वे।
हाँ,
But, uh, there was no book written in Marathi at all, you know, and I have taken a lot of workshops in Marathi also.
correct.
So I wanted to create that mark ki first book in Marathi in the history of Graphology.
And your mother tongue, so correct.
Yeah, it's my mother tongue also. So that's the reason I wrote that. But the English version is coming very, very soon.
Oh, very nice, very nice.
Yeah.
और कुछ Graphology, because this is such a big world कि पता नहीं अगर कुछ रह गया तो प्लीज आप उसको <clears throat>
Yeah. <laughs> So everywhere, you know, uh, the, the root cause of all the problems is misunderstanding between people.
Hmm,
You know, like, uh, दो special uses हमने कैसे किए थे, I'll tell you about Graphology, how you can engage. Uh, बहुत सारी ऐसी छोटी बैंक्स हैं, banks, they have taken me on the panel,
हम्म, okay,
and जो बंदा लोन मांगने के लिए आता है, you know, उसका सिग्नेचर हम देखते हैं, and then we tell that is this person honest enough to pay back,
हाँ, oh,
right? जहाँ पे you know we don't go to the bigger banks, we go to smaller banks, जहाँ पे you know they don't have the mechanism of
even after, uh, uh, getting the CIBIL and everything, you still go for the Graphology to understand the person more.
yeah, yeah, what is the tendency?
Correct.
Yeah, investors, you know, when they're giving money to somebody, you know, should I give the money?
हाँ,
So many times क्या होता है कि the person not always is dishonest.
हाँ,
Many times he does not have the traits to fight back. For example, if he is, uh, looted or if suppose he is cheated, so there is a tendency that he might be cheated by somebody.
हाँ, Okay,
So if he is cheated, then our money will be stuck.
हाँ,
So intentionally there is no problem, but he does not have the power to bounce back, you know. So those things also, so many times people ask me, इसको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए?
correct, correct.
मतलब दे दो, ये दे देगा वापस।
Hmm, oh nice, wow,
<laughs> वैसे भी होता है। दूसरा, uh, lot of pharma companies are now using, uh, grapho analysis as a gift to doctors.
okay,
तो डॉक्टर्स तो दिन भर लिखते हैं, you know, and it is lot of lot is talked about the doctors handwriting ना।
हाँ, <laughs> मतलब <clears throat> बहुत ही कम लोगों का समझ में आता है।
<laughs> तो <laughs> बहुत ही कम, सिर्फ
<laughs> आइदर द डॉक्टर का लोग या तो मेडिकल स्टोर वाले समझते हैं <laughs> बस।
मेडिकल स्टोर का समझ आना। तो हम क्या करते हैं कि वो डॉक्टर का, डॉक्टर का HandwritingAnalysis लेते हैं because he is scripting, and we do a small report, what are your strength, what are your weaknesses, what is you should do, what are the changes you should do in the alphabets, and the company gives them as a gift कि this is a free analysis for you, you know.
हम्म, Oh,
So they, because the gifting also ends up ना after some time, क्या करेंगे हर साल वही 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 गिफ्ट करो, तो it's a new gift, that is one.
correct, correct, correct. Nice way of gifting.
Secondly, few, uh, banks में the sales people had a problem.
Hmm,
कि how to you know reach out to the clients, you know, and signature and bank is is a connected you know relation, there is a relation to that.
hmm. Hmm.
So एक बैंक ने मुझे हायर किया और उन्होंने कहा कि आप संडे को हमारे बैंक में आ जाइए और आपका जो सिग्नेचर है उसका आपको एक फ्री एनालिसिस मिलेगा।
Okay.
So 200 people turned out because the bank is calling for the signature analysis, you know, तो कुछ होगा उसमें।
हाँ।
बट इफ you से फाइनेंस का एक लेक्चर है आप आ जाइए तो लोग नहीं आएंगे, right?
वाह।
So we do this in every branch and people come. और ऐसे लोग आते हैं कि हम, हम बैंक में कम जाते हैं आजकल। So people use to come to the bank and attend the lecture, हम उनका फ्री एनालिसिस करते थे। And because the decision maker comes to the bank तो प्रोडक्ट ज़्यादा सेल होते हैं, राइट?
ओह,
तो the most difficult thing in marketing is making the person come to your premise, right?
true.
And that Graphology can be used for.
वाह, वंडरफुल।
So बहुत सारे एंगल्स उसको है, बहुत बहुत ज़्यादा
बहुत बहुत मतलब ये तो मतलब पर्सनल लेवल से प्रोफेशनल लेवल से बड़ा मतलब वर्ल्ड है ये Graphology का।
जी।
ये हमको पहली बार पता चला विनीत जी।
<laughs> राइट राइट,
और देखो आपका मतलब पैशन कहाँ से कहाँ यू नो लेके गया है।
या या या।
एंड यू स्टिल
एंड बहुत सारी चीज़ें, मतलब if you if you allow me ना, I tell you another aspects also कि Graphology is not only limited to scripts.
hmm Hmm hmm
Like I said, बच्चों के पेंटिंग से हम लोग कर सकते हैं।
हम्म
Any shape in the world you know is Graphology.
okay
जैसे हम किसी के घर पे जाएंगे तो उसके कर्टन्स के डिज़ाइन क्या है और ये डिज़ाइन उसको अच्छा लगा, मतलब उससे रिलेशन उसका थॉट क्या है, तो वो कर्टन से आदमी का एनालिसिस हो सकता है।
हाँ। ओ मतलब फिर इंटीरियर जो आप पूरा घर का करते हो या ऑफिस का करते हो तो उससे भी आदमी का
जी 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 जी। See, we all have a favourite shape.
हाँ।
एक फेवरेट शेप होता है हम सबका।
ओके।
मुझे राउंड अच्छा लगता है, आपको स्क्वायर अच्छा लगेगा, किसी को ट्रायंगल अच्छा लगेगा, किसी को रेक्टेंगल अच्छा लगेगा, किसी को वेव्स अच्छे लगेंगे, राइट? तो वही अंडरलाइन आप देखोगे ना बुक्स में तो सबका स्टाइल अलग होता है।
हम्म। हम्म।
You know, some, some people will say round, some people will make a star, some people will make a box around it, right?
hmm.
So my favourite shape, now that shape is a thought.
hmm hmm hmm. hmm. Hmm.
तो मैं आपके घर में आ जाऊं और अगर आपका डाइनिंग टेबल राउंड है तो उसका एक एनालिसिस है, अगर आपका डाइनिंग टेबल स्क्वायर है तो उसका एक एनालिसिस है।
हम्म। Correct. ओके.
तो every shape that you choose you know is telling something about yourself.
Oh nice. Okay.
तो आपका रिस्ट वॉच है, अगर वो राउंड है तो एक उसका एनालिसिस है, ट्रायंगल है तो उसका एक एनालिसिस है, हेक्सागॉन है तो उसका एक analysis.
So the shapes that you choose, आप जो सिलेक्ट करते हो उससे आप क्या सोचते हो?
या या या
अच्छा, थोड़ा सा एक, एक दो एग्जाम्पल इसमें से हम बताएंगे कि सिग्नेचर जब हम करते हैं, जैसे एग्जाम्पल से कोई पहला अक्षर बड़ा लिखता है या किसी हैंड मतलब सिग्नेचर को अंडरलाइन करता है, तो ये क्या आप इसको कुछ एनालाइज?
हम्म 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 हम्म। सो उसका हर एक एलिमेंट का एक एक यू नो इंपॉर्टेंस है। So we say there are four important things in a signature.
hmm. हम्म।
एक अच्छी सिग्नेचर में, पावरफुल सिग्नेचर में चार चीज होनी चाहिए।
हम्म।
एक, बहुत क्लियर होना चाहिए सिग्नेचर, राइट?
ओके।
एक बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हमको सिखाई जाती है कि आप सिग्नेचर कॉम्प्लिकेटेड करिए ताकि कोई डुप्लीकेट नहीं करे, but the reality is complicated signature is easy to duplicate,
हम्म। हम्म। oh.
because वो ऐसी जलेबी है कि उससे सिमिलर आप कुछ बना सकते हो, राइट?
हाँ। हम्म।
बट जितना आप सीधा लिखोगे तो वो आपका Handwriting है, वो डुप्लीकेट करना बहुत मुश्किल है एज एन एक्सपर्ट।
ओके। हम्म।
आप माइक्रोस्कोप के नीचे देखोगे तो सिंपल सिग्नेचर डुप्लीकेट करना इम्पॉसिबल है, राइट?
ओ।
और कॉम्प्लिकेटेड सिग्नेचर में आप कुछ तो करके वो शेप ला सकते हो, right?
हम्म।
So first it should be very very clear. Clarity से क्या होता है, if you have a complicated signature you have a complicated mind, right?
हम्म। hmm.
If you have a simple signature your thoughts are simple.
Hmm.
Proof क्या है? You see all the people in the world who are honest, who are spiritual, who are simple, who are trustworthy, who are having a good character, will all have simple signatures.
hmm.
You know, we, I have a list of all the RBI governors.
Okay.
अब RBI governor मतलब उनका कैरेक्टर कैसा होना चाहिए? I mean the qualities in a person, you know, they should be very trustworthy, very honest, very value based and all those things. Now all the governors have similar signatures,
Oh, very simple and straight.
very simple signature. You know, all the freedom fighters have a very simple signature.
Okay.
आप हर एक चीज पढ़ सकते हो उसमें, क्योंकि जितना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा सिग्नेचर उतना आपका मैनिपुलेटिव माइंड चालू हो जाता है, right?
Okay. Hmm.
All the criminals in the world have complicated signature.
Okay.
इसमें एक्सेप्शन नहीं है। बहुत एक सीरियल किलर है समझो, या एक यू नो बहुत हार्डकोर क्रिमिनल है एंड उसका सिग्नेचर एकदम सिंपल है, इट इज इम्पॉसिबल, मतलब एक्सेप्शन भी नहीं है।
Hmm. Hmm. ओ। ओ, अच्छा।
That level of accuracy you know it has, like every science has a exception. जैसे यू नो ऐसा कहते हैं कि सिगरेट पीने से कैंसर होता है, but there are exceptions in the world.
True.
चालीस साल से सिगरेट पी रहे कुछ हो ही नहीं रहा है,
ट्रू। जैसा अंडरलाइन करते हैं सिग्नेचर, उसका क्या वो है?
राइट? तो underline is about a platform, you know, like people who need uh, some power, some designation, uh, some name, fame, you know, uh, limelight.
हाँ। हम्म।
तो un- underline is about a status, you know, it's like on a pedestal, right?
okay.
But एक underline is pedestal और confidence that I want to be on the stage, I want to be on that powerful. But दो करेंगे ना तो वो रिड्यूस हो जाता है।
अच्छा।
So you should have not have two lines, you should have only one line.
But one is good.
One is good. But कैसा है ना, there are no generic tools in this.
Okay. Okay.
Very minutely अंडरलाइन कहाँ पर है, जैसे आप अगर लिखोगे कि first name and second name, तो फर्स्ट नेम के नीचे तो अलग मीनिंग है, सेकंड नेम के नीचे तो अलग मीनिंग है, दोनों के बीच में तो अलग मीनिंग है, बहुत ज़्यादा लंबा है तो अलग मीनिंग है, you know, if it is cutting then it is different meaning, you know, so very customise.
hmm. hmm.
तो इसमें जेनेरिक ऐसा नहीं है कि आप कल से ऐसा करिए, so very very difficult to, uh, say those things. इसलिए चार कॉमन थिंग मैं बताता हूँ। एक, सिग्नेचर बहुत क्लियर होनी चाहिए।
हम्म।
Second, signature size should be bigger in height, जिसको फॉन्ट साइज बोलते हैं हम लोग।
ओके।
तो Handwriting अगर आपका, अ, फोर एम एम है, फाइव एम एम है, नॉर्मली स्कूल में हम लोग फोर लाइन में लिख, लिखने को बोलते हैं ना, तो फोर लाइन का जो गैप होता है that is five M M.
हम्म। हम्म।
तो signature should be minimum ten to fifteen M M,
Okay.
because reality is your handwriting, your current state of mind is handwriting, and signature is your aspiration.
hmm. Oh, what do you want to achieve आपको?
हाँ, तो what you want to achieve is always bigger than where you are, right?
hmm.
तो signature should be bigger, that is the second trait. Third, it should never be in a straight line, it should always go up.
Okay.
Anything that goes up gives you optimism, gives you, you know, like a takeoff kind of a this thing, हाँ, right?
Take off flying and yeah, elevating.
Yeah. So, uh, so if up upside is optimism, if the signature goes down, it is pessimism.
Hmm.
मतलब people who are depressed, people who are thinking of committing suicide.
Oh yes. So that also one can, uh, forecast, right?
Yes, yes, yes.
आप, uh, वो देख के, राइटिंग देख के या समझ सकते हो कि
मैंने लाइफ में I am not very proud and I don't want to, you know, ऐसे केसेस नहीं आनी चाहिए, बट तीन बार मैंने प्रिडिक्ट किया है कि this person is very very chronically, uh, depressed, इसका इलाज कराओ।
hmm. हम्म। हम्म।
And the family always is on the softer side, नहीं नहीं ही इज नाइस नाउ, अभी तो उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, you know, he is getting better, they don't want to accept.
हम्म।
And then I come to know this person is committed suicide.
hmm. Oh.
So we can actually identify कि ये टेंडेंसी जा रही है और ये क्रॉनिक डिप्रेशन की तरफ जा रहा है, and we can save the person on time, right?
Oh.
So coming back to the four ones, one, the signature should be big, clear, uh, clear होनी चाहिए, then bigger होनी चाहिए, third, it should go up, and fourth, when you write, you should write with lot of pressure. तो दबा के लिखना चाहिए हर बार।
Oh.
तो ball point pen is the right pen to use if you are on a, a growth mode, right?
Okay.
So जितने लोग फाउंटेन पेन यूज करते हैं ना, वो प्रेशर नहीं दे सकते हैं, राइट?
हाँ, obviously.
सो प्रेशर मतलब lot of energy, lot of enthusiasm, lot of, uh, you know, ready to put the you know effort, मेहनत करने की तैयारी, उसको, उसको हैवी प्रेशर बोलते हैं।
Yeah. Yeah. Yes.
So if you see people who are into sports और हु आर इनटू मिलिट्री, ये सारे लोगों का फिटनेस बहुत अच्छा होता है, तो उनका सिग्नेचर देखोगे ना आप, तो वो दूसरे तीसरे चौथे पेज पे भी आ जाएगा, you know, या जो बच्चा दबा के लिखेगा ना, वो दिन भर सोफा पे जंप करेगा।
Hmm. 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 Oh, it get इंप्रेशंस उसके रहते हैं। हम्म। <laughs> energy.
That kind of analysis, because the energy is very high, right?
हाँ।
तो ये चार चीज़ ग्रोथ के लिए अच्छी होती है। एक तो clarity of thoughts, then big aspiration, then enthusiasm, and fourth is commitment.
correct. हाँ।
तो प्रेशर से आता है वो।
सो एज अ थेरेपी आप क्या करते हो, मतलब अगर सिग्नेचर थोड़ा सा गलत है या आप जो ये चार कैटेगरीज के इसमें मैच नहीं हो रहा है तो उसको आप रिपेयर करके उसको करने को, मतलब he has to practice it.
जी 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 ji, he has to practice 90 days, he has to practice, right?
Okay.
And mostly उसका प्रैक्टिस का टाइम होता है the first 1 hour after you wake up, या because that is called the, the gap, the, the between the subconscious and the conscious mind के बीच वाला वो गोल्डन आवर बोलते हैं उसको।
ओ अच्छा।
फॉर एग्जाम्पल, सुबह आपको एक सॉन्ग सुन लीजिए गलती से, any average song which you don't like, but दिन भर ना वो आपके दिमाग में फिट हो जाएगा।
अच्छा। हाँ। हाँ। Correct.
You will keep singing the same song again and again. So whatever you do in the first 1 hour, that goes deeper in your subconscious.
Hmm.
तो जैसे ही हम लोग सुबह एक घंटे में after you get fresh up, take a pen and start writing your new signature, which is clear, bold, powerful, you know, ऐसा press दबा के, you know, and then the whole day will be in that state of mind.
Pressed.
और ये अगर आप 90 डेज करोगे तो then it you will see permanent changes in you.
Okay. Oh wow.
वैसी थेरेपी है उसकी।
सो आपने ये भी तो स्टडी किया होगा ना कि जो बड़े लोग हैं डिफरेंट एरिया से, कोई क्रिकेटर है, कोई एक्टिंग मतलब फिल्म स्टार है, या you know in their various fields, इनके और इनके सिग्नेचर्स मैच होते हैं, मतलब इनके सिग्नेचर्स देख के पता चलता है कि अच्छा ये बड़ा आदमी है और क्यों इस ये बड़ा आदमी है।
राइट, राइट। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि बचपन में उसके you know चीज़ें समझ में आती है कि ये बंदा आगे जाके कुछ बनेगा।
हाँ।
तो सिग्नेचर में क्या होता है कि लाइक I said, अगर बड़ी सिग्नेचर है तो बड़ा इंसान बनेगा, छोटी सिग्नेचर है तो छोटा इंसान बनेगा। आप अपने लाइफ में आपसे जो बड़े हैं या जिनको हम रोल मॉडल सोचते हैं कि आपसे ज़्यादा इन्होंने कुछ अचीव किया है, तो उनका आप सिग्नेचर देखो, वो डेफिनेटली आपसे बड़ा होगा।
हम्म।
जितना सिग्नेचर छोटा होगा उसका ग्रोथ आपसे कम होगा, you know.
हम्म।
बट उसमें ये सार, ये जो चार पैरामीटर्स है वो भी बहुत ज़रूरी है कि आपका सिग्नेचर क्लियर भी होना चाहिए, बड़ा भी होना चाहिए, हैवी प्रेशर होना चाहिए, ऊपर जाना चाहिए। तो हम जब दिखाते हैं तो जितने भी बड़े-बड़े लोग हैं उनके सिग्नेचर्स और उनका, अ, you know, उनका जो, अ, सक्सेस है वो हमेशा मैच होता है, with good people also and with bad people also. So जितने क्रिमिनल्स हैं उनके सिग्नेचर्स हम दिखाते हैं, उसमें वो सारे ट्रेट होते हैं जो हम बोलते हैं कि नहीं करना चाहिए।
Okay.
और जितने सक्सेसफुल लोग हैं कोई भी फील्ड में, सक्सेस is not, you know एक चीज़ के लिए कनेक्टेड नहीं है कि बिजनेस में या, या म्यूजिक में या स्पोर्ट्स में। Whenever a person is thinking national and international, तो उसकी सिग्नेचर हमेशा बड़ी हो जाती है, you know, and vice versa is difficult, possible.
Big. Hmm. Correct. So हम जैसे किसी आम आदमी के सिग्नेचर देखते हैं और उसमें ये चार क्वालिटीज़ हैं तो वो आम आदमी बड़ा हो सकता है।
बड़ा हो सकता है, डेफिनेटली बड़ा हो सकता है।
यस, सो आप कुछ कह रहे थे या?
राइट। हाँ, सो तो ये, अ, ये, ये सबकॉन्शियस में होता है कि why am not able to do that. तो अगर बड़ा सोचना है तो सोचने के लिए क्या करना पड़ेगा, you know, लाइक मुझे रिस्क लेनी है, मुझे कुछ चैलेंज लेना है, मुझे करेज बढ़ाना है।
हम्म। हम्म।
तो सक्सेस का एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, पैरामीटर है कि हम, अ, यू नो, आसपास ऐसे लोग देखते हैं कि जो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ऑनेस्ट होते हैं, लेकिन फिर भी सक्सेसफुल नहीं होते, क्योंकि एक पैरामीटर है ना वो सक्सेस को डिफर, मतलब, अ, बहुत ज़्यादा, अ, ये करता है, अ, मैनिफेस्ट करता है, And that is courage.
हम्म। हम्म। Okay.
अगर आप इंटेलिजेंट हो, हार्ड वर्किंग हो, ऑनेस्ट हो, लेकिन अगर आपके करेज नहीं है तो आप सक्सेसफुल नहीं बनोगे। सो करेज मतलब taking a risk, you know, courage means ready to fail.
ओ। correct.
Courage मतलब, uh, ये नहीं सोचूँगा कि लोग क्या कहेंगे, यू नो, करेज मतलब if people, I will fail, I still I have the confidence to come out.
हम्म।
ये जो ट्रेट है ना, ये बड़े सिग्नेचर से आता है। तो जब तक आप सिग्नेचर बड़ा नहीं करोगे आपका ग्रोथ बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा।
ओके। ओ। सो जैसे हम कंपनीज के लोगो देखते हैं उसमें भी तो लेटर्स होते हैं, तो does that also come under Graphology?
Right, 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 yes yes absolutely. See, जैसे सिग्नेचर आपके लिए है, वैसे ही कंपनी का लोगो वो कंपनी का सिग्नेचर है, राइट।
ओके.
तो you see earlier when the Indian economy was a closed economy, you know, तो पहले अपने जो इंडियन कंपनीज थे उनके जो लोगोस थे ना, they had a circle around it,
Hmm. Correct.
right. If you see all the old companies, you know, right, you वो पुराने कैलेंडर्स आते थे पता है कंपनीज के, राइट।
Many of the, हाँ। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
तो उनमें जो लोगो थे ना, they will always have a circle behind, because in the background they had कि we are, we have only this much scope, you know, like people used to not, uh, think of scaling it, and you know they used to preserve that much only and things.
Hmm. For actually limited company.
Actual limited companies, right?
<laughs>
Like in Marathi say, they say, आमची कुठेही शाखा नाही.
We don't have branches.
<laughs> We don't have branches, you know, हमारी कहीं शाखा ही नहीं है, यही है। तो वो सबकॉन्शियसली काम कर रहा था आप पे, और आपकी सोच वो डिजाइन में दिख रही थी, और आपको वो डिजाइन पसंद आ रही है वो लोगो की, तो वो लोगो आपके सोच का एक रिप्रेजेंटेशन है, राइट।
हाँ. ओके. Hmm.
सो कई बार कंपनीज लोगो ऐसे बनाती हैं कि उसमें एक ऐसा कट है सीधा, you know, I don't want to name any company now, but अगर आप पूरा नाम लिखो और उसको बीच में से काटो, ऐसे डिजाइन्स होते हैं, तो it creates distraction in your mind, you know, disruption, destruction, you know, those kind of things, and actually those companies, uh, don't grow.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Hmm.
So, uh, when a, when a startup now starts a new company, उसको उसकी लोगो में इतना सारा डिजाइन चाहिए होता है कि हम ये भी करते हैं, उसमें ट्री भी होना चाहिए, फिर उसमें अर्थ भी होना चाहिए, फिर उसमें सन भी होना चाहिए।
Hmm.
But if you see the most famous and stable companies, you know, who can afford very good, designers, बड़े बड़े डिजाइनर्स अगर या बड़ी कोई एड एजेंसी वो हायर करके एक बहुत ही क्रिएटिव लोगो बना सकते हैं, लेकिन वो नहीं बनाते हैं। वो क्या करते हैं, सिर्फ एप्पल लिखते हैं या सिर्फ आई बी एम लिखते हैं, बाटा लिखते हैं या टाटाज लिखते हैं या नाइक लिखेंगे या एयर इंडिया लिखेंगे या you know Wipro लिखेंगे,
बाटा, एयर इंडिया, या हाँ, Tatas,
राइट। तो सिम Tatas, you know every every big company, Godrej ले लो, कोई भी ले लो, और international brands also, you know Windows, only Windows, no complication in that.
गोदरेज, correct.
So जो सोच आपकी होती है ना टुवर्ड्स लाइफ, वो लोगों में दिखती है, कंपनी के लोगों में।
ओ
And when I look at the logo of the company, मुझे ये समझ में आता है कि ये मैनेजमेंट की सोच कैसी है। अगर ये मैनेजमेंट को ये लोगो पसंद है तो इनकी सोच कैसी है।
सो आपका कहना है कि बाहर का लोगो और अंदर के लोगों से कंपनी
लोगों से लगा कुछ तो लोगों कहेगा, लोगों का काम है कहना।
<laughs> क्या बात।
तो इसलिए लोगो एनालिसिस बहुत जरूरी है, you know it it shows the thought process of the management, right.
Nice. अभी हमने कंपनी के हेल्थ के बारे में बात की है ना, कि बाहर का लोगो और अंदर के लोग, ये अगर मतलब मैच हो या ये सिंपल हो या ये सारे क्राइटेरियाज में बैठे तो कंपनी फ्लरिश होती है।
जी जी जी
तो अगर एक व्यक्तिगत की बात करें तो हेल्थ में कुछ इसका वो होता है, फ़ायदा होता है, या आप इसके अलावा और क्या Graphology में अ, मतलब इन्वेंट कर रहे हो, इसको कैसे और बढ़ावा दे रहे हो ये Graphology को लेकर के आप?
राइट। तो जैसे मैंने बताया कि हमारी इंस्टीट्यूट है द Graphology रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसमें हम रिसर्च करते हैं।
ओके।
एंड जैसे मैंने पहले बताया था कि Graphology is about reading the thoughts of a person.
हम्म।
अब मेडिकल साइंस ये कहता है कि 90% of the diseases that happen are psychosomatic. मतलब पहले आपकी सोच बिगड़ती है, उसके बाद आपका शरीर बिगड़ता है, राइट।
करेक्ट। हम्म।
जैसे अगर आपको बैक पेन आज तकलीफ हो रही है तो उसकी जो शुरुआत है वो पाँच साल पहले आपके दिमाग में हो चुकी है।
ओ।
उस तरह के एक निगेटिव थॉट्स, यू नो, वो, वो डिजीज रिलेटेड साइकोसोमैटिक वे से आपके दिमाग में चालू हो रहा है, and that will now culminate to the physical body.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो Graphology से हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि अगर आपके पास ये ये निगेटिव थॉट्स है तो इसका आगे जाके कौन से डिजीज में कन्वर्जन हो सकता है।
हम्म। ओ।
तो ये लेवल तक काम हो सकता है ना। बहुत बड़ा फेमस बुक है and she is a very famous author, Louise Hay, you know, you can heal your life, काफ़ी फेमस बुक है।
हाँ, करेक्ट करेक्ट सर, या
वो बुक में अगर आप देखोगे तो उन्होंने 150 निगेटिव थॉट्स दिए हैं और उनके सामने वो निगेटिव थॉट्स से कौन सी बीमारी हो सकती है वो लिखा है।
हाँ। ओके।
And Graphology can identify all those negative thoughts. तो अगर आपके अंदर सेल्फ डाउट है तो सेल्फ डाउट से आपको ये बीमारी हो सकती है।
ओ। हम्म।
अगर आपके अंदर एक्सप्रेस करने की ताकत नहीं है, यू नो, आपकी, आप इमोशंस या फीलिंग्स को बहुत सप्रेस करते हो, तो उससे सप्रेशन रिलेटेड जो भी बीमारी है वो हो सकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा डर रहे हो लाइफ में, आपके डर ज़्यादा है, तो डर से जो एंग्जाइटी क्रिएट होगी उससे रिलेटेड जो बीमारी है वो सारी हो जाएगी।
हम्म।
So all diseases are psychosomatic and all the emotions we can analyse in Graphology.
hmm.
तो हम क्या करते हैं अभी, जैसे हम हॉस्पिटल्स के साथ टाई अप करते हैं, जैसे रिसेंटली हमने एक डेंटल हॉस्पिटल के साथ टाई अप किया और वहाँ के जो 50, अ, पेशेंट आए थे, 500 पेशेंट आए थे जिनको दांत में तकलीफ थी, तो 500 लोगों के हमने HandwritingAnalysis लिए।
हम्म। हम्म।
And now we are identifying कि इनके HandwritingAnalysis में ऐसा क्या अलग है जिसकी वजह से उनके दांत में दर्द है।
ओ, okay.
तो we have gone to such extent कि फ्रॉम द HandwritingAnalysis, HandwritingAnalysis देख के हम बता सकते हैं कि शायद इस आदमी के दांत में दर्द है या हो सकता है।
ओ, okay.
So those, those level of signals we can see in the handwriting and everything.
hmm.
अगर आपको नेक में प्रॉब्लम हो रहा है तो certain area of the handwriting will have some problems. अगर आपको मेमोरी लॉस हो रहा है तो यू कैन सी दिस. जो लोग जिनका एज 80-90 होता है उनका HandwritingAnalysis भी चेंज हो जाता है।
हम्म। हम्म।
They can no more write like a healthy person. तो उनके HandwritingAnalysis में ब्रेक्स बहुत आ जाएँगे या उनके कर्व्स प्रॉपरली नहीं होंगे या उनका पेन हमेशा इक्वल प्रेशर नहीं दे पाएगा। तो ये सारी चीज़ें कनेक्टेड टू देयर हेल्थ है, राइट?
हम्म। ओके।
तो from the basic as, uh, headache to extreme as, uh, paralysis and cancer, शायद इससे हो सकता है। ये रिसर्च हम कर रहे हैं अभी, एंड इंटरनेशनली भी बहुत इस पे रिसर्च चल रहा है कि how handwriting can read your thoughts and read the negative emotions which are creating the disease in the person.
वाओ।
So हमारा फ्यूचर यही प्लान है कि you know, uh, ultimately see why are people you know working hard and what is the ultimate, uh, goal in life?
ओ,
To be happy.
Absolutely.
So if your health is proper, then the happiness is, you know, you know, you can enjoy the happiness.
You enjoy life.
That is one. Secondly, lot of people have interest in, uh, spiritual aspect of life.
Correct.
Now we say that Graphology एक ऐसा टूल है जो ऐसे सवाल का जवाब दे सकता है जो सवाल का जवाब गूगल भी नहीं दे सकता।
अच्छा, वो क्या है?
या लाइक हम, हम ये, ये समझते हैं ना कि गूगल में आप कोई भी सवाल डालो आपका जवाब मिल जाएगा, राइट?
हाँ,
लेकिन एक सवाल ऐसा है जो आप गूगल पे डालो तो गूगल उसका जवाब नहीं दे सकता आपको।
वो क्या है?
एंड वो सवाल है हु एम आई,
ओके।
मैं कौन हूँ, राइट?
हाँ,
अगर आप गूगल पे ये डालोगे कि, डालोगे कि मैं कौन हूँ तो वो यू नो कुछ अलग बता देगा, you know, but Graphology will give you the answer that who you are.
correct, will be.
Hmm.
Why I am like this, मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं खुश क्यों नहीं हूँ। सी, चार पांच ना रेड फ्लैग्स होते हैं पर्सनालिटी में। अगर ये चार पांच चीज़ें आपके अंदर है तो दुनिया की कोई भी, अ, यू नो, अ, सुख सुविधा आपको सुख नहीं दे पाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
फर्स्ट रेड फ्लैग इज आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो।
हम्म।
ये सेंसिटिव नेचर निकालूं कैसे, ये लोगों को पता नहीं होता, राइट?
हम्म।
कि मुझे किसी ने अगर कुछ कह दिया तो मैं बहुत ज़्यादा हर्ट फील करता हूँ। And even I have everything in life, फिर भी मेरा दिन खराब जाता है, मैं रोने लगता हूँ या मैं अपसेट होता हूँ, मुझे गुस्सा आ जाता है।
hmm.
तो कहने के लिए तो हम बहुत इजीली एडवाइस कर देते हैं कि अरे ध्यान मत दो, उसने जो बोला भूल जाओ, आप उसको यू नो छोड़ दो। बट वो मुझे इम्पैक्ट हो रहा है, ये मैं कैसे चेंज करूँ? तो सेंसिटिव नेचर ये आप चेंज कर सकते हो।
हम्म।
या, अ, यू नो बहुत लोगों को ये तकलीफ होती है कि मुझे अभी नहीं बोलना है, I don't, I want to say no, but मुझे नहीं बोलने के लिए बहुत स्ट्रेस आता है, इसलिए मैं हाँ बोल देता हूँ।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल आप मुझे बोलोगे अरे मुझे थोड़े पैसे चाहिए, आप दे दोगे? मैं बोला नहीं मुझे नहीं देने, लेकिन अब मैं ना नहीं बोल सकता आपको।
हम्म।
तो वो ना बोलना कैसे डेवलप करना है, ये Graphology में बहुत ईजिली पॉसिबल है।
ओ,
And most of the time people are suffering because they said yes when they wanted to say no.
No, true.
आधे प्रॉब्लम आपके लाइफ के इसलिए है रिलेशंस में कि आपको नहीं बोलना चाहिए था, लेकिन आपने हाँ बोल दिया, and now you are feeling that stress कि ये तो यार मैंने हाँ बोल दिया, गलती हो गई, नो थिंग्स लाइक दैट।
हम्म। hmm. yes. हम्म।
तो ये जो चीज़ है ना, ये स्पिरिचुअल डेवलपमेंट है of a person, right?
correct.
To not be sensitive, you know, not be egoistic, not be inferior, you know, having self respect, you know, self worth, self value, self image, self talk, ये सारी चीज़ें डेवलप कर सकता है Graphology, which will be a spiritual growth of the person.
hmm. और जैसे आप स्पिरिचुअलिटी की बात कर रहे हैं, एक्चुअली जो स्पिरिचुअल गुरुज हैं उनकी सिग्नेचर कुछ अलग होती है थोड़ी आम आदमी से?
Yes, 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 definitely होती है।
अच्छा, अच्छा,
तो जितने भी, अ, स्पिरिचुअल गुरुज होते हैं, now there is, that is a very debatable topic of spiritual gurus, <laughs> but the real ones, you know, the wise ones, right, wise ones, उनका handwriting बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है, as simple as a child.
correct, correct. <laughs> The real ones, we are talking about the real, हाँ, spiritual gurus. It, it reflects the wisdom.
It reflects the wisdom and it reflects the innocence.
Oh.
To be highly spiritual, you should be very compassionate, and to be compassionate, you should be childlike.
Hmm. Hmm.
So all the spiritual people will never have an angular signature. They will have a very rounded handwriting.
Okay.
That shows the spiritual and compassionate way of looking at things.
Wow. Wow.
So it's an endless topic, I think.
Vinit जी, ये तो हम मतलब घंटों घंटों मतलब बात कर सकते हैं और आपका तो मतलब ये ट्रेजर है जो आप मतलब बिल्कुल लाए हैं।
<laughs> Ji, ji, ji.
But it was pleasure talking to you and thank you very much for being here.
Right. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. I enjoyed a lot.
It was a beautiful journey. It was a beautiful journey here.
बहुत मजा आया।
और मैं सारे दर्शकों को ये विनती करूंगा कि ये पॉडकास्ट देखने के बाद, सुनने के बाद आपके मन में जो सवाल आएंगे, क्यूरियोसिटीज़ आएंगी, या आपने और कुछ पढ़ा होगा कहीं से या सुना होगा, तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। हम इसके बारे में और बातें करेंगे विनीत जी से, क्योंकि विनीत जी के बाद ये और बहुत, बहुत बड़ा खजीना है जो हमारे साथ बिल्कुल शेयर करेंगे।
जी जी, my pleasure, my pleasure, thank you so much, thank you.
Thank you Vineet ji, thank you again, thank you. कैसे लगे ये हमारे Bade Aam और कैसी लगी हमारी ये बातचीत? अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि हम ऐसे बहुत सारे बड़े आमों को इस पॉडकास्ट में लेके आएंगे, क्योंकि ये हमारा कन्विक्शन है कि पैदा तो हम आदम होते हैं, लेकिन जो बड़े होते हैं वो पैशन से होते हैं, परसीवरेंस से होते हैं और एक्सपीरियंस से होते हैं। तो ऐसे सारे लोगों का एक्सपीरियंस हम इसमें लाएंगे, उनके पैशन को हम यहाँ लाएंगे, है ना। तो आप जुड़े रहिए, इसको हम एक बड़ी कम्युनिटी बनाते हैं, बस आपका साथ चाहिए। धन्यवाद।